हाय बच्चों, कैसे हैं आप लोग? इस वीडियो में हम sarface area and volume के क्वेश्चन करेंगे, जो एक्सरसाइज 12.1 NCERT क्लास टेंथ का देखेंगे। पहला क्वेश्चन दे रखा है, two cube each of the volume 64 centimetre cube are joint end to end, find the surface area of the resulting cuboid. इसके कहने का मतलब यह है, दो क्यूब लिया है जिसका वॉल्यूम दे रखा है 64, चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब दे रखा है, उसको पास पास में रख दिया गया है, तो उसका sarface area क्या होगा, जो बनेगा क्यूबॉइड उसका sarface area क्या होगा। चलिए हम बना के दिखाते हैं और करके भी दिखाते हैं। तो क्यूबॉइड कैसे बनेगा ये देखना है, तो पहले आप मेरी तरह एक फिगर बना लीजिए, पहले एक रेक्टेंगल बना लीजिए, इसके जस्ट पास में दूसरा रेक्टेंगल बना लीजिए, वो भी स्क्वायर का ही, रेक्टेंगल नहीं स्क्वायर बनाइए, बना लिया। फिर दूसरा स्क्वायर यहाँ बनाइए, फिर इसी से सटे दूसरा स्क्वायर यहाँ बनाइए। अभी फिगर बनाना सिखा रहा हूँ, बहुत से लोगों को फिगर नहीं बनाने आएगा, उसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। इसके कॉर्नर से इसको मिलाते जाइए, ये मिला दिया, ये मिल गया। तो दो क्यूब आए, दो क्यूब को पास पास में हमने रख दिया, यही क्यूब। तो इसका वॉल्यूम दे रखा है हर एक का 64 दे रखा है, इसका भी वॉल्यूम 64 दे रखा है। तो वॉल्यूम दिया है वो यहीं पे लिखेंगे, वॉल्यूम ऑफ क्यूब ऐसे लिख लीजिए। वॉल्यूम ऑफ क्यूब क्या, क्या दे रखा है, 64 सेंटीमीटर क्यूब दे रखा है, ये सेंटीमीटर क्यूब दे रखा है। आप क्यूबॉइड का फार्मूला क्या जानते हैं क्यूब का, तो आप जानते हैं साइड इंटू साइड, हमने सारे फार्मूले बता चुके हैं, क्यूब का भी क्यूबॉइड का भी बता चुके हैं, आप जाके वीडियो देख सकते हैं Manthan Pathshala में, तो यहाँ बताने की ज़रूरत नहीं है। तो आप जानते हैं क्यूबॉइड, क्यूब का क्या होता है वॉल्यूम, साइड का स्क्वायर, तो लिखेंगे साइड कहिए या ये क्यू कहिए, तो ये 64 लिखेंगे। अगर क्यू है तो इधर जाके रूट करेगा तो लिखेंगे साइड इक्वल टू, या ये लिखेंगे 64 और यहाँ पे क्यूब का साइन। अब आप इसको निकालिए, यहाँ पे थ्री का पेयर, जब यहाँ पे थ्री है तो थ्री का पेयर, अगर टू है तो टू का, फोर है तो फोर का पेयर, तो हम लिखेंगे four into four into four. देखिए थ्री का पेयर बन गया तो फोर बाहर आ गया, ये फोर सेंटीमीटर, तो साइड हमारा निकल के आ गया साइड कहिए या ए कहिए, इसको ए भी कह सकते हैं आप, ठीक है, ए कह निकाल दिया फोर सेंटीमीटर। तो देखिए अब ये फोर हो गया, ये भी फोर हो गया, और ये तो फोर रहेगा और ये फोर ये भी, तो अब ये क्यूबॉइड बन गया। क्यूबॉइड जब ऐड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा। लंबाई इसकी लेंथ क्या हो जाएगी, एट हो जाएगी। इसी का, इस क्यूबॉइड जो बना है, ये क्यूबॉइड बना, इसी का sarface area चाह रहा है। तो पहले लिख लीजिए, लिखेंगे नाउ, अब एल क्या हो जाएगा आपका एट सेंटीमीटर और बी हो जाएगा आपका फोर सेंटीमीटर एंड एच हो जाएगा आपका फोर सेंटीमीटर। भाई निकाल चुके, एक का निकाल दीजिए, एक का भी निकाल देंगे तो फोर होगा। तो देखिए ये तो दोनों आपस में सटाया गया है, ज्वाइंट किया गया, तब तो ये, ये फोर, ये फोर, तब ये एट हुआ, ये फोर हुआ इस साइड का चौड़ाई, और ये हाइट यहाँ पे देखेंगे हाइट फोर हुआ। तो ये हम आपस में सटाएं तब ये फोर, ये फोर, तभी तो एट हुआ। अब देखेंगे, अब लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ, यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड लिख लीजिए। क्यूबॉइड का फार्मूला आप जानते हैं, वॉल्यूम नहीं निकालना है, sarface area निकालना है, सॉरी, ठीक है। तो लिखेंगे surface area of, surface area of cuboid. तो आपको फार्मूला बता चुके हैं, लिखेंगे ब्रैकेट के बाहर टू रहेगा, यहाँ पे L B plus B H plus H L लिखेंगे। तो आपको आसान तरीका एक बताए थे, आप ऐसे एक सर्किल बना लीजिए, यहाँ पे तीन पॉइंट बना लीजिए, देखिए यहाँ पे एट लिख दीजिए, यहाँ फोर लिख दीजिए और यहाँ पे फोर लिख दीजिए। अब वैल्यू पुट करिए तो देखेंगे टू एल की वैल्यू हमारे पास ए इंटू एट इंटू फोर हो जाएगा, आप ऐसे लिख ले सकते हैं। और फोर इंटू फोर करेंगे, देखिए ये, फिर फोर इंटू फोर करिए, फोर इंटू फोर और प्लस फोर इंटू एट करेंगे, फोर इंटू एट। अब मल्टीप्लाई कर लीजिए तो ये हो जाएगा थर्टी टू प्लस का सिक्सटी, सिक्सटीन हो जाएगा और ये थर्टी टू हो जाएगा, एट फोर जा थर्टी टू, ऐड कर लेंगे, ये देखिए सिक्सटी फोर हो जाएगा। और अगर ये सिक्सटी फोर प्लस सिक्सटीन क्या हो जाएगा, ये देखिए जीरो सेवन एट्टी हो जाएगा। तो आप करोगे, देखेंगे टू इंटू एट्टी और ये हो जाएगा टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो वन सिक्सटी सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। यही आपका आंसर है। तो पहला क्वेश्चन हो गया, आप देख सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर सेकंड देखेंगे। A vessel is in the form of hollow hemisphere mounted by the hollow cylinder. Thus diameter of a hemisphere is 14 centimeter and total height of the vessel is 13 centimeter. Find the inner sarface area of vessel. ये कहना चाह रहा है आपको, एक हेमीस्फेयर, हेमीस्फेयर है, उसके ऊपर आप क्या रख दे रहे हो, हालो सिलेंडर रख दे रहे हो। तो जिसका जो, हम्म, आपका हेमीस्फेयर है उसका डायमीटर दे रखा है 14 सेंटीमीटर और टोटल हाइट दे रखा है यानी दोनों का मिला के 13 सेंटीमीटर। तो आपको इनर sarface area निकालना, चलिए करके देखते हैं। पहले आप फिगर बनाएंगे तो एक सिलेंडर बनाइए, ये हम सिलेंडर बना रहे हैं, ओके। इसी के नीचे क्या है हमारा हालो स्फीयर है, ये बना लिया, ओके। अब ये दे रखा है, ये दे रखा है आपका 14 सेंटीमीटर, क्या दे रखा है हेमीस्फेयर का, जो हाँ हेमीस्फेयर का आपका क्या दे रखा है, डायामीटर दे रखा है। तो ये हमारा क्या दे रखा है, डायामीटर कितना दे रखा है, 14 सेंटीमीटर। तो ये 14 दे रखा है, तो आप देखेंगे, हाँ, डी लिखेंगे, D equal to two R लिख दीजिए। और ये क्या दे रखा है, 14 दे रखा है, तो ये 14 दे रखा था भाई, तो रेडियस 7 हो जाएगा इसका। तो ये आर निकालेंगे तो 14 डिवाइडेड बाई 2, are की वैल्यू क्या हो जाएगी, 7 सेंटीमीटर, ओके। और ये पूरी हाइट दे रखा है 13, यहाँ से लेके इसकी हाइट यहाँ तक की, नीचे तक की हाइट ये दे रखा है आपका 13 सेंटीमीटर। तो भाई इसका रेडियस 7 हो गया, तो इसका भी तो रेडियस 7 होगा। अगर फिगर समझ गए तो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो देखिए ये पूरा डायमीटर दे रहा था, दे, दे रखा था 14, तो रेडियस क्या हो गया, 7 निकाल दिया। अब पूरी हाइट हमारा क्या दे रखा है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक की हाइट दे रखा है आपका 13। तो जब ये 7 हो गया तो ये कितनी हाइट है, इसकी हाइट कितनी बची, अब इसकी हाइट जो ये हमारा सिलेंडर है इसकी हाइट 6 सेंटीमीटर बची, ओके। आपको आया। तो लिखेंगे, अब जो पूछा है इनर sarface area, लिखेंगे इनर सरफेस Inner sarface area क्या लिखा है, inner sarface area of vessel, inner sarface area. अब इनर sarface area निकालने के लिए आप निकालिए इनर sarface area, तो इसका निकाल दीजिए आप। इनर sarface area आप जानते हैं टू पाई आर एच होता है, तो लिखेंगे टू पाई भाई लिखेंगे sarface area, curve sarface area of cylinder, hollow cylinder है, और लिखेंगे इसका कर्व sarface area आप क्या लिखेंगे, curve sarface area, curve sarface area of hemisphere, hemi, hemisphere ऐसे लिख देंगे तो आपको और आसानी से कर लेंगे। देखिए कर्व sarface area cylinder का क्या होता है, यह दे रखा है टू पाई आर एच होता है। हेमीस्फीयर का आप जानते हैं कर्व sarface area, तो आपका क्या हो जाएगा भाई, four pi R, four pi R square होता है, इसका हो जाएगा टू, हम सब बताए हैं, आप जाके देख सकते हैं, टू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पे जो कॉमन है वह निकाल दीजिए, दोनों को ऐड कर रहे हैं भाई, दोनों एक दूसरे के ऊपर है ना, तो आप निकालेंगे टू पाई आर निकालेंगे एच प्लस are लिख दीजिए। ओके, जब इतना कर लेंगे तो आसानी से क्वेश्चन आप सॉल्व कर लेंगे। देखिए देखेंगे two into twenty two by seven रख सकते हैं, आर की वैल्यू आपने सेवन निकाला, एच की वैल्यू सिलेंडर का एच की वैल्यू सिक्स रखेंगे, थर्टीन मत रख दीजिएगा, गलत हो जाएगा, और आर की वैल्यू आपका सेवन है, ठीक है। तो यहाँ से सेवन सेवन कैंसिल हो जाएगा, तो हो जाएगा फोर्टी फोर और इंटू हो जाएगा सिक्स और सेवन थर्टीन हो जाएगा। तो इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे, थर्टीन फोर जा कितना हो जाएगा, फिफ्टी टू होता है, टू कैरी और फाइव लिखेंगे और फिर फिफ्टी टू, तो आपका आ जाएगा, क्या आ जाएगा, fifty seven, five hundred twenty, five hundred seventy two centimetre square हो गया। यही आपका इनर sarface area आपका निकल गया, ठीक है। देख लेंगे आप, कुछ भी नहीं है क्वेश्चन में, कर सकते हैं आसानी से, ठीक है, अगर आप फिगर आसानी से समझ गए तो। एक्सरसाइज 12.1 का थर्ड क्वेश्चन देखेंगे। और toy is in the form of cone of radius 3.5 centimetre mounted on the hemisphere of same radius. जो रेडियस कोन का है वही हेमीस्फीयर का रेडियस है। The total height of the toy is the 15.5 centimetre. Find the total sarface area of toy. चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले एक कोन बनाइए, ये कोन बना लीजिए और एक हेमीस्फीयर बना लीजिए। ये हेमीस्फीयर बना लिया, एक तरह का ये खिलौना है, ठीक है। जो रेडियस हेमीस्फीयर का है वही रेडियस किसका है, कोन का है। तो रेडियस हमारा दे रखा है 3.5 दे रखा है, तो आप लिख दीजिए रेडियस, आप कोन लिख सकते हैं equal to radius of hemisphere, H S लिख देगा, हेमीस्फीयर को लिख दिया हमने 3.5 सेंटीमीटर लिख दिया। हाइट आपका दे रखा है 15.5 सेंटीमीटर, टोटल हाइट दे रखा है आपका, ये कैपिटल एच लिख लेते हैं, ठीक है। तो टोटल हाइट आप, आपका है दे रखा है 15.5 दे रखा है, कोन और हेमीस्फीयर को मिला करके। अब आप क्या निकालेंगे, कोन की हाइट निकाल दीजिए। भाई ये रेडियस देखिए, ये भी तो है रेडियस, ये भी 3.5 होगा, ये यहाँ से यहाँ तक का। तो ये टोटल हमारा क्या दे रखा है 12.5, तो ये हमें निकालना है, स्मॉल एच निकाल दीजिए। तो आप जानते हैं 15.5 और 3.5 माइनस करेंगे तो आपका आएगा, आएगा 12 आ जाएगा। तो ये एच निकालेंगे जब आप, तो पूरे में से, पूरे में से माइनस कर दीजिए, ये रेडियस, ये भाई पूरे में 15.5 दे रखा है, इतना माइनस कर दीजिए 3.5, तो आपका आ जाएगा 12 सेंटीमीटर आ जाएगा। अब आप निकाल सकते हैं, ठीक है। अब देखिए जब curve surface inner sir, inner sarface area बो, बोला है, हाँ, नहीं टोटल sarface area बोला है, तो लेंथ ये स्लेंट हाइट की जरूरत पड़ेगी, तो यल निकाल दीजिए। पाइथागोरस थ्योरम से यल निकालना है आपको। तो जब सब सबसे पहले यल निकालिए, यल is equal to आप जानते हैं भाई रेडियस का स्क्वायर प्लस हाइट का स्क्वायर कर लेंगे। तो रेडियस दे रखा है आपका 3.5, ये आप दे रखा है, देखेंगे रेडियस दिया 3.5 का स्क्वायर करेंगे और प्लस का एच का स्क्वायर हमारे पास 12 है, 12 का स्क्वायर करेंगे तो आपका आ जाएगा यहाँ पे, इसको आप 3.5 का स्क्वायर करेंगे तो 1225 होता है, कर लीजिए, कुछ स्क्वायर आप याद कर लीजिए, ठीक है। और प्लस का 144 होगा। जब आप इसको ऐड करेंगे तो आ जाएगा 1, ऐड करते हैं 144, ठीक है, पॉइंट जीरो जीरो कर लेंगे, और ये 12 पॉइंट क्या है टू फाइव है, तो ये पॉइंट टू फाइव आ जाएगा, यहाँ पे 6, यहाँ पे 5, ये आएगा आपका one fifty six point two five आ गया। ओके, अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे? आप इसके, आप इसका पॉइंट हटाइए, दो जीरो में बढ़ाइए नीचे, तो आपका आ जाएगा one fifty six two five upon क्या आ जाएगा हंड्रेड। ओके, ये तो टेन बाहर आ जाएगा, वो बाहर बाद की बात है। तो पहले हम इसको सॉल्व करें, तो ये पॉइंट हम हटा चुके हैं, तो यहीं पे सॉल्व कर लेते हैं। तो ये देखेंगे थ्री से कैंसिल होगा, नहीं थ्री से नहीं कैंसिल, फाइव से करते हैं सीधे। तो ये फाइव थ्री जा फाइव वन जा और फाइव टू जा फाइव फाइव जा, फिर फाइव से करिए फाइव सिक्स जा हो जाएगा, फिर फाइव टू जा फाइव फाइव जा। ओके, और ये देखिए सिक्स ट्वेंटी फाइव किसका होता है, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर। आपको ये थोड़ी ना दिखाना है, आपको डायरेक्ट आपको याद है तो सब कर लीजिए, ठीक है। तो ये देखिए ट्वेंटी फाइव का होता है, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर, और ये ट्वेंटी फाइव है, तो आपका हो जाएगा, देखेंगे ये ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटी सिक्स ट्वेंटी फाइव होता है, तो ठीक है। तो करते हैं यहाँ पे देखिए ये फाइव का लिखेंगे, फाइव इंटू फाइव, ये दो मिल गया, इससे हमें चा-, कितने मिल जाएंगे, चार भाई, twenty five into twenty five है, तो इससे फाइव इंटू फाइव करिए, इससे फाइव इंटू फाइव करिए, तो यहाँ पे लिखेंगे five into five into five into five. तो देखिए दो का, तो देखेंगे नीचे आपका हंड्रेड है, तो यहाँ से देखिए एक फाइव बाहर आ गया, इससे एक फाइव बाहर निकल आया, और इससे भी एक फाइव बाहर निकल के आया, और इससे टेन निकल के आया। तो ये मल्टीप्लाई कर देंगे जब आप, तो one twenty five upon ten, और ये आ जाएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। ये सैलेंट हाइट निकाले, यानी ये स्मॉल एल निकाल के लाए। अब हम टोटल sarface area निकालेंगे। अभी तो एल निकाल रहे थे, ठीक है, तो एल निकालने का यह तरीका था और बड़ी रूट था, इसलिए टाइम लगा। चलिए अब लिखेंगे टोटल sarface area, जो आपको फाइंड आउट करना है, लिखेंगे total surface area of toy लिख देंगे। तो अब टोटल sarface area आपको निकालना है, ठीक है। तो कोन का, भाई कोन का sarface area निकालेंगे और इसका sarface area निकालेंगे, तो निकालेंगे तो लिखेंगे आप, नीचे लाइन लिख दीजिए, curve sarface area of आप कोन प्लस का Curve surface area of hemisphere, hemi, hemisphere लिख देंगे, ओके। तो curve sarface area of cone का क्या होता है, पाई आर एल होता है, ठीक है। और हेमीस्फीयर का पूरे का तो स्फीयर का फोर पाई आर स्क्वायर होता है, फोर पाई आर स्क्वायर होता है, तो इसका टू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ से आप क्या करेंगे, पाई आर कॉमन ले लीजिए तो बचेगा एल, यहाँ से टू रह जाएगा अंदर और आर रह जाएगा, ठीक है। चलिए सॉल्व कर लेते हैं। तो पाई की वैल्यू आप लिखेंगे ट्वेंटी टू बाई सेवन, इसने दिया भी था शायद, और नहीं दिया तो आप रख लेंगे। आर की वैल्यू थ्री पॉइंट फाइव है और एल की वैल्यू आपने निकाला ट्वेल्व पॉइंट फाइव निकाला, प्लस लिखेंगे टू are की वैल्यू थ्री पॉइंट फाइव है। सॉल्व कर लेंगे तो देखेंगे इसको डिवाइड करेंगे तो जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे फाइव टू जा टेन, कैरी वन, फाइव टू जा टेन अलेवन, तो ये आ जाएगा वन टेन, पॉइंट लगेगा यहाँ पे, ब्रैकेट में करेंगे तो ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव है प्लस का और थर्टी फाइव टू जा सेवेंटी होता है, तो ये सेवेंटी लिखेंगे लेकिन पॉइंट लगा है, तो अब आपका आ जाएगा अलेवन इंटू ये ऐड करेंगे तो नाइनटीन पॉइंट फाइव आएगा। क्या आएगा कर लीजिए, देखिए ट्वेल्व पॉइंट फाइव और ये सेवन है तो आ जाएगा पॉइंट फाइव, यहाँ पे लगा सकते हैं नाइन, ये तो मल्टीप्लाई करेंगे अलेवन फाइव जब फिफ्टी फाइव कैरी फाइव आ जाएगा, अलेवन नाइन या नाइन्टी नाइन और फाइव ऐड होगा फोर्टीन, यहाँ one hundred four carry four करेंगे और कैरी टेन आएगा, सॉरी, तो अलेवन और टेन कितना हो जाएगा वो ट्वेंटी वन, तो आपका आ जाएगा टू हंड्रेड, यहाँ पे पॉइंट लगा दीजिए two hundred fourteen point five centimetre square, यही आंसर होगा, चेक कर लीजिएगा। तो यह आंसर हो गया, ठीक है, आप देख लेंगे। यल निकालने में थोड़ा दिक्कत थी, बाकी और कुछ नहीं है, वैल्यू पुट करके आंसर निकालिए, आसान तरीका है, ओके। चलिए देखिए एक्सरसाइज 12.1 का क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे। A cubical block of side 7 centimetre surmounted by the hemisphere, what is the greatest diameter of hemisphere can have? Find the surface area of cuboid, surface area of solid. तो ये कहना चाह रहा एक क्यूबॉइड, ये क्यूबिकल ब्लॉक है जिसका साइड है सेवन सेंटीमीटर, उसी के ऊपर हेमीस्फीयर रखा है। तो पूछा है क्या What is the greatest diameter of hemisphere, hemisphere का ग्रेटेस्ट डायमीटर कितना होगा? और दो क्वेश्चन पूछे हैं और उसका sarface area, पूरे का sarface area पूछा है, वो जो सॉलिड बनाया है उसका sarface area. तो देख लीजिए, आइए करके देखते हैं। वैसे तो पहले का थ्योरेटिकल है भाई, देख लेंगे। अगर हमारे पास क्यूब क्यूब बनाएंगे, उसी पे हमें एक गोला काटना है तो कितना बनेगा, सेवन सेंटीमीटर डायमीटर का। तो ये वही पूछा है, डायमीटर हेमिस्फीयर का कितना होगा, तो सेवन सेंटीमीटर होगा। चलिए करके बताते हैं। तो पहले आप एक क्यूब बना लीजिए, ये क्यूब बना लिया, ये क्यूब तो बन गया, ठीक है। इसी के ऊपर आपको क्या बनाना है, हेमिस्फीयर बनाना है। देखिए हेमिस्फीयर कैसे बनता है, बनेगा, बनाने की कोशिश करते हैं। ओके, ये हेमिस्फीयर बना, ठीक है। तो जो ये हेमिस्फीयर बना है सॉलिड कला, तो ये देखिए ये सेवन सेंटीमीटर दे रखा था इसकी साइड, तो ये भी तो सेवन सेंटीमीटर होगा। तो पहला आंसर हो जाएगा आपका हेमिस्फीयर का साइड ने पूछा है, हाँ, हेमिस्फीयर का डायमीटर पूछा है, तो आप लिखेंगे डायामीटर ऑफ हेमिस्फीयर क्या हो जाएगा, सेवन सेंटीमीटर आप लिख लेंगे। देखिए सेवन सेंटीमीटर बना लिया। अब देखिए आर क्या है आपका, आर हो जाएगा सेवन बाई टू लिख देंगे तो आपका आ जाएगा थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, इसका रेडियस आ जाएगा। ओके, अब देखिए, अब पूछा है आपसे, पूछा है sarface area, इस पूरे का sarface area पूछा है, पूरे का। अब देखिए हम आपको ऐसे लेके समझा रहे हैं, जैसे ये क्यूब था, ये एक क्यूब है, देख लीजिए, क्यूब के ऊपर हमने एक हेमिस्फीयर रख दिया। तो आप तो पूरे, पहले तो पूरे ब्लॉक का निकालेंगे ही निकालेंगे sarface area, भाई ये सिक्स पार्ट का तो निकालेंगे, और उसके बाद ये इतना ढक जा रहा है तो क्या करेंगे, इसके माइनस कर देंगे अंदर वाले से, इसके एरिया से इसका एरिया जितना होगा उससे माइनस कर दिया जाए तो हमारा क्या आ जाएगा, sarface area निकल जाएगा। करके देख के बताते हैं।
लिखेंगे sarface area of, लिखेंगे sarface area of solid. इस पूरे सॉलिड का sarface area निकालना है तो आप लिखेंगे पहले इस क्यूब का लिखिए। क्यूब का sarface area क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर होगा, जानते हैं आप, बताइए। उसके बाद इसका कर्व सरफेस, भाई हेमी स्फीयर है, आपने पढ़ा है हेमी स्फीयर का sarface area क्या होता है, प्लस लिखेंगे टू पाई आर स्क्वायर लिखेंगे, टू पाई are, ये पूरे का sarface area बता रहा हूँ हेमी स्फीयर के, टू पाई are, लेकिन ये उल्टा रख दिया तो यह क्या माइनस कर देंगे, ये हिस्सा जितना मैं ब्लू कर रहा हूँ ये तो माइनस कर देंगे ना, पाई आर स्क्वायर, ये तो अंदर चला गया भाई, अंदर चला गया तो इसको तो माइनस करेंगे। पूरे का sarface area हमारा क्या होता है, टू पाई आर स्क्वायर होता है, ये इतना अंदर चला गया, उल्टा रख दिए हैं, अंदर घुस के तो करना नहीं है, ये बाहर बाहर का करना है, तो आप लिखेंगे माइनस का पाई आर स्क्वायर करेंगे। ओके, इतना समझ में आ गया होगा। तो लिखेंगे सिक्स ए स्क्वायर प्लस का, भाई टू पाई आर स्क्वायर था, पाई आर स्क्वायर क्या हो गया, माइनस हो गया, तो पाई आर स्क्वायर बचेगा। अब वैल्यू पुट कर लीजिए, लिखेंगे सिक्स साइड का सेवन का स्क्वायर करेंगे, प्लस हमारे पास चल रहा है ट्वेंटी टू बाई सेवन चलेगा। आर की वैल्यू आप रखेंगे three point five into three point five, ये हम करेंगे सिक्स इंटू फोर्टी नाइन हो जाएगा, और ये कैंसिल करिएगा, जीरो पॉइंट आपका क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, और प्लस का साइन ट्वेंटी टू इंटू लिखेंगे three point five into zero point five. Okay, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, कैरी फोर आएगा, हाँ सॉरी फोर कैरी फाइव आ जाएगा, फिर six four twenty four, twenty four को फाइव सेट करेंगे टू नाइन्टी फोर आ जाएगा। ओके, प्लस का इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, वन हंड्रेड टेन आ जाएगा, तो लेकिन पॉइंट में, और ये थ्री पॉइंट फाइव मल्टीप्लाई करेंगे टू नाइन फोर प्लस का अलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, कैरी आपका फाइव आ जाएगा, अलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, थर्टी एट आ जाएगा, पॉइंट यहाँ पे लग जाएगा। अब आपका आएगा two ninety four, two ninety four plus का थर्टी एट पॉइंट फाइव, तो ये आ जाएगा point five twelve carry one thirteen, तो हो जाएगा three thirty two point five, three thirty two point five centimetre square. ठीक है, तो ये आपका आंसर हो गया। तो इस तरह सॉल्व करिए, हमेशा इससे इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, 110 आता है, तो पॉइंट लगा लीजिएगा, आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। आपका कैलकुलेशन स्ट्रांग होना चाहिए, ठीक है, तब आप क्वेश्चन कर सकेंगे। वैल्यू तो सब पुट कर लेते हैं, लेकिन आपको सॉल्व कैसे करना, कटिंग कैसे करना है सॉल्व, तो आपको कैलकुलेशन आपका स्ट्रांग होना चाहिए, ठीक है।
ओके, कुछ चीज़ें आप स्क्वायर याद कर लीजिए, वन से लेके थर्टी तक का स्क्वायर का याद कर लीजिए तो आपका टाइम बचेगा, ठीक है। Okay, exercise twelve point one, question number five, a hemispherical depression is cut, cut out from one face of cubical wooden block such that diameter दे रखा है L metre of the hemisphere is equal to edge of the cube. इसके कहने का मतलब है आपको एक क्यूबिकल वुडन ब्लॉक है, क्यूबिकल है, क्यूब के जैसा, जिसका डायमीटर यल सेंटीमीटर यल है और उस पर हमें क्या कट करना है, इन्होंने कट हेमीस्फेरिकल, हेमीस्फेयर कट करना है। जैसे आप देखिए, जब आप आइसक्रीम खाने जाते होंगे तो वो ऐसे क-, मतलब अपने चमचे से या चम्मच से ऐसे कट करके निकालता है, तो वही उसी की बात हो रही है, उसने कट करके निकाल दिया, ठीक है। जैसे इसमें स्फेरिकल ऐसे कट करके निकाल देना है। तो ये पूछा है ये क्यूबिकल है तो इसका sarface area क्या होगा। फिर पूछे कहा है determine the surface area of remaining solid. चलिए करके देखते हैं। तो सबसे पहले आप एक क्यूब बना लीजिए, ये क्यूब बना लिया हम लोगों ने, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसमें से एक हेमीस्फेरिकल निकालना है। तो आप एक सर्किल अगर बना पाइए तो बना लेंगे तो बेटर रहेगा। इस तरह का एक, जस्ट वन सेकंड, तो अगर आप बना पाइएगा तो बना लीजिएगा। तो इसने कट किया इस तरह का हेमीस्फेरिकल हमसे निकलवाया है, ओके, ये निकाल दिया इसने। तो अब sarface area क्या होगा, जो बचा हुआ पार्ट है उसका sarface area क्या होगा। और जैसा कि इस क्वेश्चन में दिया गया है, ये पूरा हमारा क्या है, मेजरमेंट दे रखा है, यल दे रखा है। ये हमारा क्या है, यल, यानी यहाँ डायामीटर हमारा दे रखा है, लिख सकते हैं डायामीटर कितना दे रखा है, यल। वैसे तो इसने बोला था हमसे, हाँ डायमीटर यल दे रखा है, तो डायमीटर जानते हैं two D, sorry D equal to two R होता है, हम्म, तो two R equal to D value L है, तो यल की वैल्यू क्या हो जाए, ये आर की वैल्यू क्या हो जाएगा, यल बाई टू हो जाएगा। ओके, अब आपको ये देखना है, ठीक है, हमने आर की वैल्यू निकाल दिया और जो ये दे रखा है क्यूब जो जो दे रखा है भाई यल दे रखा है तो ये भी यल होगा, सब यल होगा, ये यल होगा, ये यल होगा, सब यल होगा, ठीक है। साइड क्या होगा, यल होगा। तो जो डायमीटर है किसके बराबर है, इस साइड के बराबर है। तो आप लिख सकते हैं, आ, साइड आपका दे रखा है, यहाँ पे लिख दीजिए साइड हमारा दे रखा है यल हो गया। अब लिखेंगे sarface area आप लिखिए surface area of remaining remaining solid, remaining solid, जो बचा हुआ सॉलिड है उसका एरिया। देखिए कैसे लिखेंगे, तो सबसे पहले आप पूरे का, ये पूरा है तो सिक्स ए स्क्वायर जानते हैं, नहीं जानते हैं तो मैंने वीडियो बनाया है, जाके देख सकते हैं, ठीक है, क्यूब का वीडियो बनाया देख सकते हैं। अब देखिए जी, ये सर हमारा हेमी स्फीयर का आप जानते हैं, जो हेमी स्फीयर हमने बनाया है, हेमी स्फीयर का आप जानते हैं क्या होता है, एरिया कर, curve surface area four pi r square होता है। ये सॉलिड है तो हाफ है तो लिखेंगे टू पाई आर स्क्वायर. अब और हम क्या निकाल दे रहे हैं, ये निकाल दे रहे हैं, खुला खुला है भाई, बंद नहीं है, ये खुला खुला है, जैसे आप आइसक्रीम निकाल देते हो, ठीक है, तो माइनस के लिख देंगे पाई आर स्क्वायर लिखेंगे, ओके। अब देखेंगे, अब आप लिखेंगे सिक्स ए स्क्वायर प्लस का बाई टू पाई आर था, यहाँ पे पाई आर निकल गया तो पाई आर स्क्वायर ही तो बचेगा। तो आपका देखिए वैल्यू पुट करते हैं सिक्स है, ए की वैल्यू हमारे पास एल का स्क्वायर है भाई, साइड हमने क्या निकाला है, साइड ही तो ए है भाई, ए एल हो गया, और प्लस पाई रहने दीजिए, आर की वैल्यू है हमारे पास एल बाई टू है, तो एल बाई टू का होल स्क्वायर करिए, तो आप सॉल्व करेंगे six A six L square plus pi L square by four हो जाएगा, ओके। तो यहाँ से आप एल कॉमन ले लीजिए, एल कॉमन ले लेंगे भाई, सेम है तो कॉमन ले लीजिए, एल कॉमन लेंगे तो बचेगा six plus pi by four, ये बचेगा आपका, यही आपका आंसर है, ओके। आप एक बार देख सकते हैं, कुछ भी नहीं है। हमने कहा ये क्यूब बना लीजिए, उसमें से एक क्या निकालेंगे, हेमी स्फीयर निकाल दीजिए, तो जो बचा हुआ पार्ट है उसी का हमें क्या निकालना है, sarface area निकालना है, ओके। इसमें को ऐसे ही छोड़ दीजिए, NCERT ने यही आंसर दिया है तो आप भी यही करिए।
NCERT ने यह आंसर नहीं दिया है, सॉरी, ठीक है। इसको सॉल्व करते हैं, लाइए। तो आप सॉल्व करेंगे जब आप, तो लिख लीजिए आप, हम बता रहे हैं, लिखेंगे एल स्क्वायर तो कॉमन था ही, ओके, और यहाँ पे आपका six plus pi by four, okay, LCM ले लेंगे तो फोर हो जाएगा, इसको इससे डिवाइड करेंगे तो फोर आएगा, इससे मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी फोर, और फोर फोर कैंसिल हो जाएगा तो पाई आ जाएगा। अब आपका आ जाएगा, ये लिख देंगे एल स्क्वायर ब्रैकेट में twenty four plus pi upon four, okay. अब यहाँ से आप क्या निकाल दीजिए, फोर बाहर निकाल दीजिए, तो L square upon four bracket में ट्वेंटी फोर प्लस पाई आ जाएगा। यही NCERT ने दिया है, ठीक है, देख लेंगे। Exercise 12.1 question number six, a medicine capsule is in the shape of cylinder with the two hemisphere stuck to each of its end. The length of the entire capsule is 14 millimeter and diameter of capsule is 5 millimeter. Find the surface area. आप लोगों में से हर कोई एक ना कोई ना कोई मेडिसिन खाया होगा, कैप्सूल खाया होगा, तो देखेंगे कैप्सूल का शेप इस तरह का होता है, जिसमें पूरे कैप्सूल की लंबाई दे रखा है 14 मिलीमीटर और चौड़ाई दे रखा है 5 मिलीमीटर, ओके। ये एक डायमीटर, अभी हम इसको बनाएंगे, देखें, दिखाएंगे आपको डायमीटर कौन है, तो देखेंगे। तो एक कैप्सूल बनाइए, एक फिगर बनाइए आप लोग, ये स्फीयर बना दीजिए, इधर भी स्फीयर, ये इसका डायमीटर हो गया। तो पूरे कैप्सूल की लंबाई कितना दे रखा है, 14 से मिलीमीटर दे रखा है, ठीक है, ये 40 मिलीमीटर और दे रखा है डायमीटर। तो भाई ये पूरा डायमीटर होता है, ये पूरा डायमीटर कितना दे रखा है, 5 मिलीमीटर दे रखा है। क्या दे रखा है, 5 मिलीमीटर। तो ये पूरा 5 मिलीमीटर हो गया, ये 5 मिलीमीटर, इधर भी 5 मिलीमीटर होगा, ओके। तो रेडियस अगर आप निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, फाइव बाई टू करेंगे, क्योंकि डायमीटर आपका दे रखा है, क्या दे रखा है, 5, तो R equal to five by two करेंगे तो क्या आ जाएगा, 2.5 मिलीमीटर आपका रेडियस आ गया, ओके।
अब देखेंगे ये हमारे पास 2.5 इधर और 2.5 इधर रेडियस दोनों तरफ, भाई ये स्फेरिकल है, ये भी स्फेरिकल है, हाफ हेमी स्फीयर है, तो दोनों को ऐड करेंगे तो 5 आ जाएगा। भाई फाइव, 2.5 इधर से निकाल दीजिए, 2.5 इधर से निकाल देंगे तो कितना बचेगा आपका 5, तो यहाँ पर बचेगा 9, तो ये आपका 9 हो जाएगा, ये सिलेंडर हो जाएगा। तो आपके पास एच क्या हो गया, एच लिखेंगे, हाइट क्या हो जाएगा 9 मिलीमीटर लिख लेंगे। बताइए समझ में आया? अगर अलग-अलग बनाते हैं आप, ये क्या जैसे ये स्फीयर बना लीजिए, हेमी स्फीयर, हेमी स्फीयर, और ये रेडियस आपने 2.5 बनाया, ओके। अगर ये सिलेंडर बनाते हैं, ऐसे बना लीजिए आप, तो आपको समझने में और क्वेश्चन करने में आसानी रहेगी। तो इसका भी तो रेडियस सेम होगा दोनों का, तो ये भी 2.5 मिलीमीटर है, ये भी मिली, एच हमारे पास हो गया 9 मिलीमीटर। अब इन दोनों का भाई एक हेमिस्फीयर यह है, एक हेमिस्फीयर है, दो हेमिस्फीयर हैं भाई, ये दो हेमिस्फीयर, सबको ऐड करके आप क्या निकाल लेंगे, sarface area, इसका sarface area, इसका sarface area, पूरे का sarface area, तीनों को ऐड कर लीजिए, आंसर आ जाएगा। चलिए करके दिखाते हैं। ये छोटा बन गया, ये सेम इसी तरह होगा, ये भी रेडियस इसका भी क्या होगा, 2.5 होगा, ठीक है। अब हम लिखते हैं, लिखिए sarface area of capsule लिखेंगे, यहाँ पे कर सकते हैं, लिखेंगे surface area, area of capsule. तो sarface area ऑफ कैप्सूल निकालेंगे, देखेंगे तो लिखेंगे सरफे, कर्व sarface area of किसका, पहले सिलेंडर लिख दीजिए, सिलेंडर प्लस का लिखेंगे, यहाँ पे जगह नहीं है, नीचे लिख लेते हैं, लिखेंगे sarface area of capsule, तो इक्वल टू लिखेंगे curve sarface area of cylinder.
सिलेंडर प्लस, देखिए लिखेंगे two into curve surface area of hemisphere लिख देंगे, हेमी स्फीयर लिखिए। ओके भाई, दो हेमीस्फीयर हैं तो आप पूरा कर सकते हैं, एक हेमीस्फीयर एक सिर्फ स्फीयर हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे टू है, हाफ यहाँ है, सॉरी हाफ यहाँ हाफ यहाँ है, तो दोनों को अलग-अलग करके निकाल सकते हैं या एक साथ करके, एक साथ करके निकालते हैं। चलिए देखेंगे। तो आप जानते हैं तो सिलेंडर का क्या होता है, pi two pi R H होता है, इसका क्या होता है, टू पाई आर एच होता है। और यहाँ पे टू लिखेंगे, भाई दो हेमीस्फीयर है ना, तो उसका कर्व sarface area निकालेंगे तो क्या होता है, ब्रैकेट में करेंगे into two pi R square करेंगे। ओके चलिए सॉल्व करते हैं। तो two pi R H plus अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर पाई आर स्क्वायर, जो कॉमन है उसको बाहर निकालिए, टू पाई आर कॉमन आ गया तो बचेगा क्या, एच प्लस बचेगा आपका, आ, क्या बचेगा, एच प्लस यहाँ पे टू बचेगा और एक आर बचेगा। ओके तो अब इसमें वैल्यू पुट कर दीजिए, यह एच है, वैल्यू पुट कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। तो देखेंगे टू इंटू करेंगे ट्वेंटी टू बाई सेवन करेंगे, ओके, और आर की वैल्यू आपके पास दे रखा है टू पॉइंट फाइव दे रखा है, एच की वैल्यू हो जाएगी आपका नाइन हो जाएगा, प्लस टू इंटू are की वैल्यू टू पॉइंट फाइव करेंगे। ओके सॉल्व करते हैं, अभी तो कोई कैंसिल नहीं होगा, ये फोर्टी फोर कर सकते हैं आप, forty four into two point five upon seven, और यहाँ पे आप ऐड कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, नाइन प्लस क्या हो जाएगा, ये फाइव, ये फाइव हो जाएगा, तो आपका आ जाएगा फोर्टीन आ जाएगा। तो आप सॉल्व करेंगे forty four into two point five upon seven into fourteen हो जाएगा, ये कैंसिल करेंगे तो टू आ जाएगा आपका। ओके तो अब आप करेंगे तो सॉल्व करेंगे फोर्टी फोर, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, फिफ्टी आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव टू या फिफ्टी पॉइंट लगा दीजिए तो फाइव टू जा फाइव फोर जा ट्वेंटी और कैरी टू आ जाएगा, फाइव टू ट्वेंटी टू ट्वेंटी, और आपका मिलीमीटर स्क्वायर आ गया। क्या आ गया, मिलीमीटर, तो टू ट्वेंटी मिलीमीटर स्क्वायर यही आंसर हो जाएगा। तो आसान है, कुछ है नहीं, देख लेंगे आप एक बार और देख लीजिए, ठीक है। तो इसका अलग निकाल दिया, इसका अलग निकाल दिया, आप अलग करके क्या, एक का निकाल के दो से मल्टीप्लाई करके इसका निकाल के ऐड कर देंगे तो पूरा आ जाएगा। तो सबसे आसान है, देख लेंगे।
Exercise 12.1 question number 7 देखेंगे। A tent is in the shape of cylinder surmounted by the conical top if the height and the diameter of cylindrical part are 2.1 meter and 4 meter respectively and the slant height of the top is 2.8 meter. Find the area of canvas used for making the tent. Also find cost of the canvas of the tent at the rate of, rate of 500 per meter square. ये कहना चाह रहा है कि एक टेंट लगाना है, शेप जिसका शेप है सिलेंडर के ऊपर एक कोनिकल टॉप है, कोनिकल मतलब कोन बना है, जिसकी हाइट दे रखा है आपका, हाइट और डायमीटर दे रखा है 2.1 मीटर एंड 4 मीटर। उसकी स्लेंट हाइट, कोन की स्लेंट हाइट दे रखा है 2.8 मीटर। तो कितना कानवास चाहिए उसको कवर करने के लिए, कितना चाहिए, और 1 मीटर की कास्ट है 500 रुपीज, तो कितना रुपया लगेगा। चलिए करते हैं। तो फिगर बनाइए पहले। तो ये आपका कोन है, ये हम सिलेंडर शेप का एक तंबू बना रहा है, ठीक है, बना लीजिए, ओके। जिसमें देखिए स्लैंट हाइट दे रखा है, यानी एल की वैल्यू 2.8 मीटर ये दे रखा है। ये हाइट देखते हैं कितना दे रखा है, ये आर की वैल्यू दे रखा है आपका। वैसे तो सिलेंडर का डायामीटर दे रखा है, ये पूरा डायमीटर दे रखा है, डी की वैल्यू दे रखा है 4 मीटर। तो डी आप जानते हो ये 4 दे रखा है, 4 मीटर, तो आपका 2 देखिए क्या होता है, टू are equal to दे रखा है 4, ठीक है। तो आर इक्वल टू भाई डी की वैल्यू क्या होती है, टू are होता है, और ये फोर बाई टू हो जाएगा। तो हम डिवाइड करके निकाल दिया, 2 मीटर रेडियस हो गया मेरा। और देखिए सिलेंडर की हाइट दे रखा है, सिलेंडर की हाइट दे रखा है आपका 2.1, तो एच की वैल्यू हमारे पास निकल के आ रहा है 2.1 मीटर, यानी ये 2.1 मीटर निकल के आ रहा है। ओके, are की वैल्यू हमें पता चल गया, ये आर की वैल्यू क्या पता चल गया, 4 मीटर पता चल गया, सॉरी 2 मीटर पता चल गया। ये भाई डायमीटर भाई सेम डायमीटर। तो इसको कॉन्वेस कितने ज़रूरत पड़ेगी, इसको स्टैंड को कवर करने के लिए कितने कॉन्वेस की ज़रूरत पड़ेगी, उसी को निकालना है। इतना आ गया होगा भाई, आपको एच पता चल गया, आर पता चल गया, स्लैंट हाइट हमारे पास दे रखा है L equal to two point eight metre दे रखा है। चलिए सॉल्व करते हैं। तो लिखेंगे एरिया ऑफ, लिखेंगे एरिया ऑफ कैनवास वास, ठीक है, कितना एरिया की ज़रूरत पड़ेगी। ओके, तो आपको भाई इसका आप sarface area निकाल दीजिए, इसका sarface area निकाल के ऐड कर देंगे, आ जाएगा। तो लिखेंगे curve sarface area of cone, cone लिख दीजिए, प्लस लिखेंगे, नीचे आ जा रहे हैं, लिख दे रहा हूँ, curve sarface area of cylinder, ये पूरा लिखेंगे। तो देखिए curve sarface area cone का आप जानते हैं पाई आर एल होता है, तो आप पाई आर एल लिख दीजिए। इसका आप जानते हैं सिलेंडर का क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है, पाई आर सॉरी स्क्वायर नहीं होता है, टू पाई आर एच होता है, ठीक है। तो यहाँ से जो कॉमन लेने वाला है कॉमन निकाल दीजिए, पाई आर कॉमन आ गया, तो एल प्लस क्या आ जाएगा, यहाँ से पाई आर, तो बचेगा अंदर क्या बचेगा, टू बचेगा और एच बचेगा। भाई पाई और आर कॉमन चल गया तो टू एच है, ठीक है, सही जा रहे हैं हम लोग। चलिए अब देखेंगे वैल्यू पुट करिए, तो आपका ट्वेंटी टू बाई सेवन हो जाएगा, आर की वैल्यू हमारे पास टू चल रहा है, एल की वैल्यू हमारे पास टू पॉइंट एट हो गया, प्लस का टू इंटू एच की वैल्यू, एच की वैल्यू टू पॉइंट वन चल रहा है। इसी को हमें सॉल्व करना है, चलिए करके देखते हैं। तो ये फोर्टी फोर बाई क्या हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। यहाँ पे आइए टू पॉइंट एट पहले ब्रैकेट सॉल्व करिए, तो हो जाएगा प्लस का हो जाएगा टू फोर्टी फोर पॉइंट टू आ जाएगा। इसको ऐड कर लीजिए तो टू पॉइंट एट और फोर पॉइंट टू ऐड करेंगे, यहाँ जीरो कैरी वन तो आ जाएगा ये सेवन आ जाएगा। ओके, तो लिखेंगे forty four divided by seven into ये सेवन पॉइंट जीरो, तो सेवन सेवन कैंसिल आ गया वन, तो हमारे पास आ गया फोर्टी फोर मीटर स्क्वायर। इतने कॉन्वेस की ज़रूरत पड़ेगी। ओके, अब ये कहना चाह रहे हैं कि लिखेंगे वन मीटर मीटर का cost of कैनवास कितना है, 500 रुपीज है। ओके, देखेंगे तो आपके पास 44 मीटर स्क्वायर है, तो कितने के कितने रुपए लगेगा, तो मल्टीप्लाई कर देंगे 44 इंटू फाइव हंड्रेड, तो कर लेंगे हम लोग, तो क्या आ जाएगा, फाइव फोर जा ट्वेंटी कैरी टू, फाइव फोर जा ट्वेंटी और ट्वेंटी टू आ जाएगा, दो जीरो और लगा देंगे तो आपके पास आ जाएगा ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज आ गया आपका। ठीक है, तो यही आंसर हो जाएगा। ओके, तो इसमें दो आंसर पूछा था आपसे, हाँ एरिया पूछा था, एरिया का आपका आंसर यह हो गया 44 मीटर स्क्वायर, एक यह आंसर हो गया और एक आंसर यह हो गया रुपीज 22,000। ओके, तो ये सेवन कंप्लीट हो गया, एक बार देख लीजिए। तो कुछ भी नहीं है, इसका कर्व sarface area निकाल दीजिए, इसका कर्व sarface area निकाल दीजिए, आ जाएगा। आप जानते हैं इसका क्या होता है, पाई आर एल होता है, इसका क्या होता है, टू पाई आर एच होता है। इन दोनों को ऐड कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। बस सब कुछ तो दे गिवन है। एक्सरसाइज 12.1 क्वेश्चन नंबर 8 देखेंगे। From a solid cylinder whose height is 2.4 centimetre and diameter 1.4 centimetre, conical cavity of the same height and same diameter is hollow hollowed out, find the total surface area of the remaining solid to nearest centimetre square. आपको टोटल sarface area निकालना है। अब देखिए एक सिलेंडर है जिसकी हाइट दे रखा है two point five, two point four centimetre, diameter दे रखा है उसका 1.4 सेंटीमीटर। उसमें कोनिकल कैविटी बना दिया, एक जगह बना दिया जिसका हाइट सेम है, हाइट मतलब 2.4 सेम होगा और डायमीटर, डायमीटर सेम है, तो उसका sarface area क्या होगा, चलिए देखते हैं, फिगर बनाते हैं, देखते हैं। तो एक सिलेंडर बना लीजिए, ये हमने एक सिलेंडर बना लिया, ओके, जिसकी हाइट दे रखा है आपका 2.4 सेंटीमीटर दे रखा है, तो हाइट लिख लीजिए 2.4 सेंटीमीटर लिख लिया। अब इसका डायमीटर भी दे रखा है इसने, डायमीटर डी की वैल्यू दे रखा है आपका, क्या दे रखा है 14, देखिए हाँ जी, fourteen, one point four centimetre दे रखा है। तो डी इजकल टू आपका दे रखा है 1.4 सेंटीमीटर दे रखा है। डी का फार्मूला होता है टू are होता है, ये 1.4। एक एक स्टेप करते रहिए, ठीक है, आसान हो जाएगा। तो ये 0.7 आ गया, तो आर की वैल्यू आ गई 0.7 सेंटीमीटर हो गया। ओके, अब आपको क्या करना है, इसके अंदर एक कोन की कैविटी बनाना है, ठीक है, बना लेते हैं। ये कैविटी बना लिया। ओके, ये जो कैविटी बना लिया, कहना चाह रहा हाइट उसकी, ये जो इसकी हाइट हो गई, हमने हाइट बनाया, ये हाइट इसकी सेम है भाई, सेम हाइट के, तो एच की तो वैल्यू वही है इसकी, एच की वैल्यू 2.4 दे रखा है, रेडियस हमारे पास चल रहा है 0.7 दे रखा है रेडियस। तो स्लैंट हाइट हमें निकालना है, निकाल लेते हैं। चलिए देखिए स्लैंट हाइट कैसे निकलेगा। तो आप फिगर एक छोटा सा यहीं साइड में बना लीजिए ऐसे, तो आपके लिए दिक्कत नहीं हो। यह एल है, एच की वैल्यू हमारे पास 2.4 हो गया, और ये एच की वैल्यू भाई आर की वैल्यू दे रखा है 0.7। तो एल निकालना है आपको, तो क्या लिखते हैं, एच का स्क्वायर प्लस, आप बेस का स्क्वायर भी लिख सकते हैं, आर का स्क्वायर लिखते हैं। तो आपका एच की वैल्यू 2.4 का स्क्वायर करेंगे, आर की वैल्यू है 0.7 का स्क्वायर करिए, तो ये आपका आ जाएगा। देखेंगे 22.4 का स्क्वायर करिए तो आपका आ जाएगा 2.4 को करेंगे, 2.4 का स्क्वायर करिएगा तो ये 16 कैरी 1 तो हो जाएगा 8 9 हो जाएगा, फिर यहाँ पे 8 और यहाँ पे हो जाएगा 4, तो ये हो जाएगा 6 और ये हो जाएगा आपका 7 576। तो पॉइंट दो नंबर पे तो यहाँ लगा देंगे 5.76 और ये हो जाएगा 49 आ जाएगा, लेकिन 0.49, तो 0.49 हमें ऐड करना है तो 49 यहाँ लिखेंगे, तो यहाँ से आ जाएगा ये 5 कैरी 1, तो हो जाएगा आपका सेवन एट वन, ये आ जाएगा six twenty five, six point, तो आपका आ जाएगा 6.25 आ जाएगा। तो अब इसको कैसे निकालेंगे, तो सबसे आसान है, ये पॉइंट हटाइए, रूट थोड़ा सा बड़ा कर दीजिए, पॉइंट हटाइए, 100 लिख दीजिए। तो आप जानते हैं ये 625 किसका होता है, 25 का होता है भाई, 25 अपान 10 कर लीजिएगा, तो ये आपका आ जाएगा 2.5, स्लैंट हाइट आ गई 2.5। ओके, तो ये एल की वैल्यू हमने निकाल लिया 2.5 निकाल दिया। उसके बाद पूछा है आपसे टोटल sarface area, अब निकाल लेते हैं, आसानी से निकाल लेंगे। चलिए निकालते हैं।
लिखेंगे टोटल sarface area एरिया लिखेंगे। तो देखेंगे तो सबसे पहले सिलेंडर का लिखेंगे लिखेंगे curve surface area of cylinder लिख दीजिए, cylinder, okay, curve surface area of cylinder का लिख देंगे, प्लस लिखिए। अब लिखेंगे आप ये लिखिए, लिखेंगे curve sarface area of cone लिख दीजिए, ठीक है। अब देखेंगे ये हमने sarface area निकाल दिया इसका, कर्व sarface area cylinder, ये भी आपको इंक्लूड करना पड़ेगा ओपन, तो लिखेंगे प्लस का साइन लिखेंगे, ओके, लिखेंगे area of, area of, of base, area of base cylinder का, ये सिलेंडर के एरिया का बेस आप निकालेंगे, ठीक है। आइए तो देखेंगे, यहाँ से शुरू करते हैं। देखिए टोटल sarface area निकालना है इसका, तो आप यहाँ पे कर्व सरफेस से आप सिलेंडर का लिखते हैं टू पाई आर एच लिखते हैं, curve sarface area of cone का लिखते हैं आप पाई आर एल लिखते हैं, पाई आर एल लिख दीजिए। और area of, area base of cylinder, ये बेस ऑफ सिलेंडर का ये भी तो निकालेंगे आप। अभी तो ये कर्व sarface area निकाला, फिर कोन का निकाला और प्लस इसका भी निकालेंगे। चलिए देखते हैं, तो एरिया बेस का क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर निकालेंगे। चलिए तो जो कॉमन है उसको निकाल लीजिए, तो आसानी से आप सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो टू पाई कॉमन ले लीजिए, सब में पाई है, देखिए टू पाई यहाँ, two, sorry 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 sorry, फिर से देखिए पाई आर कॉमन है, देखिए पाई आर यहाँ पर भी, पाई आर यहाँ पर भी, तो पाई आर कॉमन ले लेंगे तो बचेगा यहाँ पे टू एच बचेगा, प्लस यहाँ पे एल बचेगा और यहाँ आर बचेगा। अगर ऐसे करते हैं तो आसानी से आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो ये ट्वेंटी टू बाई सेवन रखिएगा, आर की वैल्यू आपके पास दे, दे रखा था जीरो पॉइंट सेवन निकाला था आपने, ब्रैकेट टू इंटू एच की वैल्यू था टू पॉइंट फोर लिख देंगे, प्लस का लिखेंगे एल की वैल्यू आपका निकाला गया है टू पॉइंट फाइव निकाला गया, आर की value zero point seven. Solve करते हैं, देखिए तो ये देखेंगे ये कैंसिल हो जाएगा, जीरो पॉइंट वन आ जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो टू पॉइंट टू आ जाएगा, ब्रैकेट क्लोज। आइए इसको मल्टीप्लाई करेंगे, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर को टू से मल्टीप्लाई फोर्टी एट आ जाएगा, फोर पॉइंट एट लिखेंगे और ये टू पॉइंट फाइव है प्लस का जीरो पॉइंट सेवन आएगा। इसको सॉल्व करके इससे मल्टीप्लाई कर लेते हैं। चलिए लिखते हैं फोर पॉइंट एट, ये टू पॉइंट फाइव और जीरो पॉइंट सेवन, तो ऐड करिए तो ये आ जाएगा फिफ्टीन या ट्वेंटी आ जाएगा, कैरी टू आ जाएगा, तो सिक्स और एट यानी जीरो पॉइंट आपका आ रहा है टू पॉइंट टू और ये आ जा रहा है एट आ गया, ठीक है। मल्टीप्लाई करेंगे एट टू जा सिक्सटीन, कैरी वन, एट टू जा सिक्सटीन, सेवनटीन, तो यहाँ आ जाएगा सेवनटीन पॉइंट सिक्स क्या था सेंटीमीटर स्क्वायर, यही आपका आंसर होगा। देख लेते हैं, तो NCERT ने यही आंसर दिया है, आप देख लेंगे। तो ये पूरा सलूशन था, ठीक है। तो आपको यहाँ पे टोटल sarface area आपको निकालने आना चाहिए। क्या क्या बोला है फिर से मैं समझा दे रहा हूँ, देखेंगे आप ये पहले तो यह देखिए, फिर से फिगर यहाँ बना के हम समझा रहे हैं, ठीक है। तो पहले तो ये सिलेंडर का कर्व sarface area निकालेंगे आप, ठीक है। ये सिलेंडर का कर्व sarface area निकाला आपने, ठीक है। तो curve sarface area two pi R H होता है, आप जानते हो, ये हो गया। अब इस कोन का निकालिए, तो कोन का हम निकालते हैं पाई आर एल हो जाता है, ठीक है। अब इस बेस का भी निकाल लेंगे ना, तो बेस का निकालेंगे तो पाई आर स्क्वायर हो जाता है। तो इन तीनों का टोटल sarface area अगर आप इसी में वैल्यू पुट कर देंगे तो आपका क्वेश्चन आ जाए। यहाँ से पाई आर का हमने कहा था पाई आर कॉमन लेंगे तो two H plus L plus R लेंगे, इसी को सॉल्व कर लीजिए, आ जाएगा। एक्सरसाइज 12.1 क्वेश्चन नंबर 9 देखेंगे, आखिरी क्वेश्चन देखेंगे last. A wooden article was made by the scooping out of hemisphere from the each end of a solid cylinder. Shown in figure दे रखा है 12.11। If the height of cylinder 10 centimetre and its base is radius दे रखा है two three point five centimetre, find the total sarface area of article. चलिए कहना चाह रहा है यह कोई सिलेंडर है, इसमें से एक स्कूपिंग में बना दिया, हेमीस्फीयर निकाल दिया, इधर से हेमीस्फीयर निकाल दिया, तब इसका sarface area क्या होगा। इस तरह का क्वेश्चन हम कर चुके हैं, लेकिन एक के लिए किया था, अब दो के लिए किया, वहाँ हाँ कैप्सूल में किया था दोनों के लिए, भाई कैप्सूल था वो आगे बना था, इसको अंदर से निकाल दिया गया, ठीक है, आसानी से कर लेंगे। चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले आप एक सिलेंडर बना लीजिए, यहाँ से स्कूपिंग करिए, यहाँ से निकाल दीजिए हेमिस्फीयर, सेम हेमिस्फीयर, ठीक है। अब ये बताया है आपसे रेडियस जो दे रखा है, इसका रेडियस जो दे रखा है ये आर की वैल्यू 3.5 सेंटीमीटर दे रखा है, ओके। सिलेंडर की हाइट दे रखा है ये 10 सेंटीमीटर, ये हमारा दे रखा है एच की वैल्यू 10 सेंटीमीटर, ओके। और क्या दे रखा है? और तो कुछ नहीं दे रखा है, बस इसका sarface area नहीं। भाई ये भी तो रेडियस होगा और ये भी रेडियस है, इसका रेडियस सेम है, रेडियस आप जानते हैं क्या हो जाएगा 3.5 सेंटीमीटर, ओके। देख लेंगे, देखेंगे आर की वैल्यू आपका दे रखा है 3.5 सेंटीमीटर दे रखा है, ओके, सेंटीमीटर ही तो दे रखा है, हाँ। और एच की वैल्यू दे रखा है 10 सेंटीमीटर दे रखा है, ओके। अब लिखेंगे total surface area, total surface area निकालिए आप, ठीक है। तो लिखेंगे curve surface area, curve surface area of cylinder, cylinder plus का लिखेंगे। अब कर्व sarface area इसका टू, भाई दो हेमिस्फीयर दोनों सेम है तो लिखेंगे two into curve surface area of hemisphere, hemisphere इसमें घुस जा रहा है, ओके, घुस गए। तो ये आप जानते हैं टू पाई आर एच होता है इसका, और इसका दो है तो टू ये हमारे पास into two pi R square होता है, पूरे का फोर पाई आर स्क्वायर, इसका हाफ कर देंगे हेमिस्फीयर है तो टू पाई आर, तो ये मल्टीप्लाई कर लेंगे तो यहाँ two pi R H plus हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर, जो कॉमन है उसको निकालिए, टू पाई आर कॉमन है, यहाँ से एच प्लस क्या बचेगा, यहाँ पे टू और आर बचेगा। इसमें वैल्यू पुट कर दीजिए, आसानी से आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। करते हैं, देखेंगे two into twenty two by seven चल रहा है, आर की वैल्यू थ्री पॉइंट फाइव है और ब्रैकेट में लिखेंगे टेन लिखेंगे प्लस टू इंटू ये थ्री पॉइंट फाइव चल रहा है, ओके। चलिए सॉल्व करिए, तो ये देखेंगे कैंसिल करेंगे तो जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा, सेवन वन जा सेवन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव होता है, ठीक है, तो जीरो पॉइंट फाइव मल्टीप्लाई कर देंगे, देखेंगे ये देखिए फाइव टू जा टेन हो जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे फाइव टू जा टेन तो वन बचेगा, ये ट्वेंटी टू ही रहेगा। ऐसे करिए, कैलकुलेशन आपका स्ट्रांग होना चाहिए। पता चला इसमें कर रहे हैं फिर इसमें कर रहे हैं ना, फोर्टी फोर करके भी मत करिए।
तो पहले इसको देखिए कौन इजीली हो सकता है। तो देखिए इसको मल्टीप्लाई किया, यहाँ पॉइंट था 0.5 को 2 से मल्टीप्लाई तो 21 हो गया, टू वन को 22 से मल्टीप्लाई किया तो यही आएगा। अब देखें ब्रैकेट में क्या हुआ, तो 10 और प्लस का ये क्या हो जाएगा, 7 हो जाएगा, भाई 70 हो जाएगा, तो 0.7 ये 17 हो जाएगा, तो 22 इंटू सेवनटीन, तो सेवनटीन फोर जा थर्टी फोर, कैरी फोर लिखेंगे, सॉरी फोर कैरी थ्री आ जाएगा, तो आ, हो जाएगा थर्टी फोर प्लस थ्री कितना हो जाएगा, सेवन और थ्री, तो आ जाएगा थर्टी सेवन, ये आ जाएगा three seventy four centimetre square. यही आपका आंसर है, टोटल sarface area यही है। तो ये आसानी से आप ऐसे सॉल्व करेंगे, पता चला आप इसमें वैल्यू पुट कर रहे हैं फिर इसमें कर रहे हैं तो बहुत दिक्कत होगी। आप सीधे सीधे पहले फार्मूला कर लीजिए, इसको बना लीजिए, इसको इसमें वैल्यू पुट करेंगे टोटल sarface area ऐसे करके, तो आपका इजीली सॉल्व हो जाएगा, ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं करना पड़ेगा। ओके, तो देख लीजिए। हाय बच्चों, कैसे हैं आप लोग। इस वीडियो में हम sarface area and वॉल्यूम के बारे में पढ़ेंगे, एक्सरसाइज 12.2 करेंगे। देखेंगे पहला question, a solid is in the shape of cone standing on the hemisphere with both their radii being the equal to 1 centimeter and height of the cone is equal to the its radius. Find the volume of the solid in term of pi. कहना चाह रहा है आपसे, कोई सॉलिड कोन है, ठीक है, और हेमीस्फीयर पे उसको रखा गया है। ओके, कहना चाह रहा दोनों का रेडियस कहना चाह रहा सेम है भाई, कोन और हेमीस्फीयर का रेडियस क्या है, सेम 1 सेंटीमीटर, हाइट कहना चाह रहा रेडियस के इक्वल है, तो वॉल्यूम निकालना है दोनों का, और वो भी पाई के टर्म में, पाई की वैल्यू नहीं रखना है। चलिए देखते हैं। तो एक कोन बनाइए आप, ये कोन बनाया, इसी के नीचे क्या रखा है, हेमीस्फीयर रखा है, सॉरी गलत हो रहा है, अब सही हुआ थोड़ा, ठीक है। ये आपका रेडियस है, जो कि ये भी रेडियस है, जो कि 1 सेंटीमीटर दे रखा है, ये भी 1 सेंटीमीटर, तो रेडियस आप लिख लीजिए 1 सेंटीमीटर दे रखा है। ओके, अब ये भी बताया है जो रेडियस है वही हाइट के बराबर दे रखा है। ओके, तो एच की वैल्यू भी क्या दे रखा है, 1 सेंटीमीटर दे रखा है।
दोनों का रेडियस देखिए आप लिख सकते हैं यहाँ पे, लिख सकते हैं रेडियस ऑफ कोन लिख दीजिए and equal to radius of hemisphere को एच हेमी स्फीयर लिख देना, एच एस लिख दिया, और ये दोनों का दे रखा वो आर, आर की वैल्यू क्या हो जाएगा वन सेंटीमीटर लिख सकते हैं या ना लिखिए, ठीक है। दोनों का रेडियस सेम है, इतना समझ में आ गया होगा। हमसे वॉल्यूम पूछा है तो निकालते हैं, तो वॉल्यूम निकालने, वॉल्यूम आप स्फीयर, सॉलिड स्फीयर का बोला है, स्फीयर का नहीं बोला है, find the volume of solid, solid ये पूरी सॉलिड, ये सॉलिड टर्म है तो उसी के बारे में तो लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ, वॉल्यूम ऑफ को कोन लिख लीजिए, cone plus volume of hemisphere, hemisphere लिख दीजिए। ओके, अब आप जानते हैं ये वॉल्यूम ऑफ सॉलिड लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं तो V equal to volume of cone जानते हैं one by three pi R square H होता है, प्लस वॉल्यूम ऑफ हेमीस्फीयर तो आप जानते हैं two by three pi R square होता है। इसमें आप डायरेक्ट वैल्यू रख के भी सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन आप मेरे हिसाब से सॉल्व करिए। We equal to, अब देखिए जो कॉमन है उसको बाहर निकाल लीजिए, वन बाई थ्री भाई इसमें भी है इसमें भी है, पाई इसमें भी है, पाई इसमें, पाई के टर्म में आंसर देना ही है तो देखेंगे, और आर इसमें भी है, आर स्क्वायर है, तो दोनों को निकाल लाइए। तो यहाँ से थ्री पाई आर निकल गया जब आपका, तो यहाँ पे क्या बचा, एच बचा, और यहाँ से एक यहाँ पे टू भी बचा और एक आर बचा, बोलिए। तो लिखेंगे V equal to one by three pi, वह आर की वैल्यू क्या दे रखा है वन, वन का स्क्वायर करिए, एच की वैल्यू दे रखा है one plus two into one दे रखा है, तो इसको सॉल्व करेंगे तो वन बाई थ्री पाई रहेगा, वन का स्क्वायर करेंगे तो वन आएगा, और इसको सॉल्व करिए वन प्लस क्या लिखेंगे, ये देखेंगे टू तो थ्री आ जाएगा, तो वॉल्यूम इक्वल टू हो जाएगा one by three pi into क्या आ जाएगा, ये देखिए थ्री, तो थ्री से थ्री कैंसिल, वॉल्यूम आ जाएगा पाई सेंटीमीटर क्यूब हो गया, यही आपका आंसर हो गया। ओके, तो आप एक बार देख लीजिए, चलिए कॉपी कर लीजिए, इसको उतार लीजिए। सेकंड क्वेश्चन देखेंगे, एक्सरसाइज 12.2 क्वेश्चन नंबर सेकंड देखेंगे। Rachel and engineering student was asked to may, make a model shape like a cylinder with two cone attached at the two end by the using thin aluminum sheet. The diameter of the model is 3 centimetre and its length 12 centimetre. If each cone has height of 2 centimetre, find the volume of air content in model that Rachel made. तो कहना चाह रहा है, रचेल एक स्टूडेंट है इंजीनियरिंग का, उसको एक सिलेंडर बनाया है जो दोनों कोने पे, दोनों कॉर्नर पे, सिलेंडर के दोनों किनारों पर क्या रखा है, दो कोन अटैच करवा दिया है, ठीक है। उसके बाद डायमीटर दे रखा है उसका 3 सेंटीमीटर और लेंथ दे रखा है 12 सेंटीमीटर और कोन का हाइट दे रखा है 2 सेंटीमीटर। तो आपको वॉल्यूम पूछा गया है। चलिए करते हैं। सबसे पहले आप क्या करेंगे, फिगर बनाइए। यह हमने सिलेंडर बनाया, तो ये सिलेंडर जो बनाया हमने, इसी के हमें क्या करना है, इसी पर कोन बना देना है। तो कोन बनाइए, ये कोन, और दोनों कोन, दोनों सिरे पे कोन बनाना है आपको। डायमीटर सेम है, उसने बताया था डायमीटर मेरा सेम है, और ये पूरी लंबाई दे रखा है 12 सेंटीमीटर, ठीक है, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक का 12 सेंटीमीटर दे रखा है। और ये दे रखे हैं जो कोन है, ये कोन है जो है, इसकी 2 सेंटीमीटर हाइट दे रखा है, ठीक है, 2 सेंटीमीटर इधर, 2 सेंटीमीटर इधर निकल गया, तो सिलेंडर की हाइट क्या हो गई, 8 सेंटीमीटर हो जाएगा। फिर सॉरी देखेंगे तो ये भाई 2 माइनस इधर कर दीजिए और 2 माइनस इधर कर दीजिए, 12 था पूरा तो 2 2 4 और भाई 12 में से माइनस कर देंगे तो 8 आ जाएगा। तो सिलेंडर की हाइट आपकी क्या आ गई, 8 आ गई। और रेडियस आपका दे रखा है 3 से, वैसे तो डायमीटर दे रखा है, ये पूरा डायमीटर हमारा क्या दे रखा है, यहाँ पे लिख सकते हैं, लिखेंगे D equal to two R होता है, और ये दे रखा है 3 सेंटीमीटर, तो are equal to क्या हो जाएगा, 3 को 2 से डिवाइड कर देंगे तो आपका आ जाएगा 1.5 सेंटीमीटर। ये रेडियस निकल आ गया, बताइए इतना आया। अब आप क्या करिए, सब कुछ निकल गया, रेडियस पता चल गया, ये आपका रेडियस है, रेडियस पता चल गया और हमारे पास सब कुछ है ही है। चलिए करके देखते हैं। तो लिखेंगे, लिखिए वॉल्यूम ऑफ सॉलिड, ये पूरा जो इसने मॉडल बनाया इसी का वॉल्यूम बना। तो आप क्या करेंगे, पहले ये लिख लीजिए, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर लिखेंगे, लिखिए वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर प्लस लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ टू कोन, भाई दो कोन हैं आपके पास तो 2 लिखेंगे, तो लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ वॉल्यूम ऑफ कोन, भाई हम टू मल्टीप्लाई कर दिए, सिर्फ ये लिखेंगे। तो आप पहले तो वैल्यू पुट करिए, तो पाई आर स्क्वायर एच होता है इसका, बताइए। तो अब लिखेंगे, यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे देखिए सिलेंडर तो सी लिख देंगे तो बेटर रहेगा, भाई सिलेंडर की हाइट लिख रहा हूँ, ओके। अब क्या है, वॉल्यूम वन बाई थ्री लिखेंगे, पहले तो टू लिखे इंटू वन बाई थ्री, और क्या होता है पाई आर स्क्वायर एच कोन, कोन लिख देंगे, कोन लिख देंगे तो बेटर रहेगा। तो ये सिलेंडर लिख देंगे, सिलेंडर की हाइट यहाँ पे लिख दीजिए, लिख दीजिए, हाइट आपका दे रखा है, यहाँ पे लिखिए सिलेंडर लिख दीजिए, सॉरी यहाँ पे एच सिलेंडर लिखिए, सिलेंडर की हाइट है, सफिक्स में लिख दीजिएगा, तो ये ब्रैकेट में कर लीजिएंगे तो एट हो जाएगा। और हाइट आप हम कोन लिख रहे हैं तो आपका आ जा रहा है टू सेंटीमीटर। वैल्यू पुट कर लेते हैं, आइए जो कॉमन है वह निकालिए, पाई आर स्क्वायर कॉमन निकाल लीजिए। तो कॉमन निकालेंगे तो आपका सिलेंडर के, सिलेंडर की हाइट बचेगी, और यहाँ पे टू लिखेंगे, टू बाई थ्री हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर बाहर निकल चुका है, और यहाँ पे कोन का हम लिख सकते, कोन की हाइट, तो आप आर वन are to भी करके लिख सकते हैं। तो भाई देखेंगे यहाँ पे ट्वेंटी टू बाई सेवन लिख सकते हैं, ठीक है। और आप लिखेंगे आर की वैल्यू क्या है इसका, आर की वैल्यू दोनों में सेम है तो वन पॉइंट फाइव लिखेंगे, लिख सकते हैं या लिख सकते हैं, या थ्री बाई टू रखने दीजिए या वन पॉइंट फाइव रहने दीजिए, one point five into one point five करेंगे। ब्रैकेट में सिलेंडर की हाइट हमारे पास एट है प्लस टू बाई थ्री, और यहाँ पे आ जाएगा हाइट ऑफ कोन दे रखा है टू दे रखा है, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे ट्वेंटी टू बाई सेवन और ये मल्टीप्लाई करेंगे तो टू ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, पॉइंट यहाँ रख दीजिएगा, इंटू लिखेंगे eight plus four by three आ गया, ओके। इसी को हमें सॉल्व कर लेना है, चलिए सॉल्व करके दिखाते हैं। तो इसको सॉल्व करिए, एलसीएम ले लीजिए, ट्वेंटी टू बाई सेवन है तो ऐसे रहेगा, into two point two five into LCM लेंगे ये थ्री आ जाएगा, ये ट्वेंटी फोर और ब्रैकेट कर लेंगे यहाँ फोर आ जाएगा, ट्वेंटी एट हो जाएगा। ये सॉल्व करते हैं, twenty two by seven into two point two five into twenty eight आ जाएगा अपान थ्री, ये कैंसिल करेंगे फोर आ जाएगा, क्यों सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, और थ्री से इसको कैंसिल कर सकते हैं तो जीरो पॉइंट सेवन तीन सते इक्कीस और थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो ये आ जाएगा। अब मल्टीप्लाई कर लेते हैं, आपका आ जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करिए तो एट्टी एट इंटू क्या आ जाएगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव, इसको मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं क्या आएगा। चलिए करके देखते हैं। देखेंगे 75 ऊपर रखिए 88 नीचे रखिए। क्यों रखेंगे? क्योंकि दो बार आपको नहीं करना पड़ेगा मल्टीप्लाई। तो एट फाइव जब फोर्टी होगा, कैरी फोर, एट एट सेवन जा, एट सेवन जा क्या हो जाएगा? Fifty six fifty six sixty हो जाएगा। तो ये सिक्स हंड्रेड आया, यहाँ पर भी सिक्स हंड्रेड लिख दीजिए, आपका आसान हो जाएगा। जीरो जीरो और सिक्स सिक्स आ जाएगा, पॉइंट दो नंबर पे लगा, यहाँ पे लगा लीजिए तो सिक्सटी सिक्स आ गया। तो देखेंगे तो इसका आंसर आ गया, आ गया आपका सिक्सटी सिक्स सेंटीमीटर क्यूब आएगा। ओके, यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो कुछ था नहीं क्वेश्चन में, बस आपको यहाँ से बस एच निकालना था, बाकी तो सब कुछ दिया ही था क्वेश्चन में। Okay, exercise 12.2 question number third देखेंगे। A gulab jamun containing sugar syrup up to about 30% of its volume, find the approximately how much syrup would be found 45 gulab jamun each shape like cylinder with two hemispherical end with length 5 centimeter, diameter 2.8 centimeter। कहना चाह रहा है आपसे एक गुलाब जामुन है, जो आपका सीढ़ा है, शुगर सोल्यूशन है, उसका 30%, एक गुलाब जामुन कितना ले रहा है? 30%। Find the approximately how much syrup, कितना सीढ़ा ज़रूरत है 45 गुलाब जामुन के लिए। तो एक गुलाब जामुन की लेंथ दे रखा है 5 सेंटीमीटर, डायमीटर 2.8 सेंटीमीटर दे रखा है। चलिए फिगर बना के करके दिखाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड डालिए, एक गुलाब जामुन बनाइए। पहले तो दिया है सिलेंडर शेप, उस पर दो हेमीस्फीयर लगा दिया, एक इधर एक इधर। सबने खाया होगा गुलाब जामुन, ठीक है, लंबा वाला गोल वाला, तो लंबा वाला कह रहा है यहाँ पे। तो जिसका डायमीटर दे रखा है 2.8 सेंटीमीटर दे रखा है और पूरी लेंथ दे रखा है 5 सेंटीमीटर, ये दे रखा है पूरा। ओके, तो देखिए यहाँ से यहाँ तक की लंबाई दे रखा है गुलाब जामुन की 5 सेंटीमीटर। तो पहले तो देखिए डायमीटर क्या दे रखा है, 2.8 सेंटीमीटर दे रखा है। तो आप जानते हैं डायमीटर टू are होता है, तो equal to two point eight रखिए, आर इक्वल टू हो जाएगा 2.8 डिवाइडेड बाई 2, कैंसिल करेंगे टू वन जा टू, पॉइंट लगाएंगे टू फोर जा, तो आर की वैल्यू हो जाएगी 1.4 सेंटीमीटर। यानी ये रेडियस जो होगा, चाहे यह रेडियस कहिए, अब छोटा बड़ा बन गया उससे नहीं मतलब है, ये रेडियस, तो ये हमारे पास 1.4 है, ये भी 1.4 है भाई, ये सिलेंडर का, भाई यहीं से तो काउंट करेंगे।
ओके, अब देखना यह है सिलेंडर, ये सिलेंडर की हाइट कितनी होगी। तो भाई 1.5 इधर कम कर दीजिए, 1.5 यानी 1.5, 1.5, 2.8 हो जाएगा। तो 5 में से आप माइनस कर देंगे 2.8 तो बचेगा, यहाँ पे कैरी आएगा 10, ये 2, 4 में से ये 2.2, यानी इसकी लेंथ हो गई, हाइट हो गई इसकी सिलेंडर की हाइट 2.2। तो एच की वैल्यू लिख दीजिए 2.2 सेंटीमीटर इसकी हाइट हो गई। ओके, अगर इतना क्लियर है तो आप क्वेश्चन कर सकते हैं, क्योंकि आपको आर पता चल गया, एच पता चल गया, अब कुछ नहीं है। यह दो हेमीस्फीयर को ऐड करके इसका सिलेंडर को तीनों को ऐड कर ले लीजिए। देखिए ये एक हेमीस्फीयर है, यह है, हम ऐसे अलग से फिगर बना दे रहा हूँ, ये दो, ये दूसरा हेमीस्फीयर, भाई ये किनारे किनारे का, और एक सिलेंडर का जब आप अलग करके इसका आप ऐड कर लेंगे, इसका क्या पूछा था इसने, वॉल्यूम पूछा था, हाँ, कितना आपको सिरप की ज़रूरत पड़ेगी, तो इसको ऐड कर लीजिए, उसके बाद 45 से मल्टीप्लाई कर लीजिए, आ जाएगा। चलिए करके दिखाता हूँ आपको, 30% भी दे रखा है। हाँ चलिए देखिए, लिखेंगे volume of, volume of, of cylinder, volume of gulab jamun लिख दीजिए, सिलेंडर का नहीं, पूरा गुलाब जामुन, गुलाब जामुन, वही रसगुल्ला जिसे कहा जाता है, गुलाब जामुन। अब यहाँ से लिखेंगे क्योंकि हमको मतलब तीनों को ऐड करना इसलिए, तो आप लिखेंगे volume of cylinder, volume of cylinder लिखेंगे, सिलेंडर ऐसे लिख दे रहा हूँ भाई, एक ही सिलेंडर है। अब लिखेंगे आप प्लस का साइन लगाएंगे, अब लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ, अब देखिए इसका भी वॉल्यूम लेना है तो यहाँ पे टू लिख लीजिए, two into volume, volume of hemisphere, hemisphere लिख दिया, ठीक है। देखिए जी, अब आप वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर आप जानते हैं पाई आर स्क्वायर एच होता है, तो आप पाई आर स्क्वायर एच लिख दीजिए। टू लिखेंगे, volume of hemisphere, hemi, hemisphere है तो टू बाई थ्री, वैसे फोर बाई थ्री होता है, पाई आर स्क्वायर होता है, तो आप पाई आर स्क्वायर लिखेंगे। ओके, तो अब क्या करेंगे, अब ऐसे मत करिएगा, जैसे मैं बता रहा हूँ ऐसे करेंगे। तो यहाँ से देखिए पाई आर कॉमन ले लीजिए दोनों में से, तो यहाँ बचेगा पाई आर हाँ पाई आर कॉमन लेंगे, ठीक है। पाई आर स्क्वायर एच होता है तो पाई आर कॉमन ले लीजिए, तो यहाँ बचेगा आर इंटू एच प्लस का, अब देखेंगे यहाँ पे फोर बाई थ्री ऐसे रहने दीजिए इसको, ठीक है, पाई तो चला गया, यहाँ आर बचेगा, ओके। ये फार्मूला बन के आया, ओके। सॉरी ये पाई, ये क्यू होता है भाई, एक स्फेरिकल का निकालते हैं four by three pi r cube लेते हैं ना, तो यहाँ आर स्क्वायर कॉमन ले लेंगे तो यहाँ आर से निकल जाएगा, एक ही आर बचेगा, ओके। वैल्यू पुट करिए twenty two by seven, R की वैल्यू है one point four into one point four, bracket करिएगा, एच की वैल्यू टू पॉइंट टू है देखिए, और प्लस का फोर बाई थ्री करेंगे, आर की वैल्यू हमारे पास दे रखा है वन पॉइंट फोर दे रखा है, ओके। तो ये कैंसिल करेंगे, सेवन वन जा सेवन और सेवन पॉइंट लगा के सेवन टू जा फोर्टीन, मल्टीप्लाई करिए इसको, इससे कर लीजिए चाहे इससे करिए, तो ये आ जाएगा four point four into one point four आ रहा है। इसको सॉल्व कर लेते हैं तो टू पॉइंट टू प्लस का देखेंगे ये आपका आ जाएगा फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स होता है, तो five point six by three करेंगे, ओके। इसको ऐसे रहने दीजिए, four point four into one point four bracket लगाइए, एल इसके नीचे वन, ये थ्री लिखिए, एल सी एम लिखेंगे, वन और थ्री का एल सी एम थ्री, इसको डिवाइड करेंगे थ्री आएगा, इससे मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स पॉइंट सिक्स आ जाएगा, इसको डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो भाई वन में फाइव पॉइंट सिक्स मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव पॉइंट सिक्स आएगा। अब देखेंगे आपका आ गया four point four into into one point four, bracket में इसको सॉल्व करें ट्वेल्व हो जाएगा, कैरी वन तो ट्वेल्व यानी twelve point two by three आ गया, ठीक है। तो ये हमारे पास वॉल्यूम आ गया, सेंटीमीटर क्यूब हो गया, ओके। अब आपको ये देखना है, उसने कहा है फोर्टी, ये तो एक गुलाब जामुन का वॉल्यूम आ गया, तो फोर्टी फाइव गुलाब जामुन है, तो जो ये वॉल्यूम आपको निकल के आया है वह आपका एक गुलाब जामुन का निकल के आया, तो लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ फोर्टी फाइव gulab jamun.
तो मल्टीप्लाई कर लेंगे forty five into four point four into one point four into twelve point two by three. इसको कैंसिल करेंगे तो फिफ्टीन आ जाएगा। अब ये मल्टीप्लाई करेंगे four point four into four point one point four into twelve point two, ये पूरा आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका आ जाएगा one one two seven two eight. Okay, तो पॉइंट लगा लेंगे तो ये आ जाएगा, तीन नंबर पे लगा लेंगे तो यहाँ पे आ गया, ठीक है, सेंटीमीटर क्यूब। ओके, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं two seven point two eight centimetre cube. ये जीरो लगाइए या ना लगाइए कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। देखेंगे आगे कंटिन्यू करेंगे। अब लिखेंगे वॉल्यूम, अब कितना सिरप है, लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ, वो थर्टी परसेंट दिया ना, volume of sugar syrup, sugar syrup, तो आप लिखेंगे thirty percent of volume of, volume of gulab jamun. Okay, जगह नहीं है तो लिख दे रहा हूँ ऐसे गुलाब जामुन। तो आप लिखेंगे थर्टी इंटू, ये गुलाब जामुन लिखा था, आगे करेंगे one one two seven point two eight, और ये परसेंटेज है तो हंड्रेड आ जाएगा। ओके, ये देखिए पॉइंट हटाइए, इसके दो जीरो लगा देंगे। देखिए इससे कैंसिल कर सकते हैं आप। तो इसको आप जब मल्टीप्लाई करेंगे तो करते हैं थ्री एट जा क्या हो जाएगा, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर का फोर लिखेंगे, कैरी हमारे पास आ जाएगा टू, थ्री टू जा सिक्स और सिक्स टू एट हो जाएगा, और थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन का वन लिखेंगे, कैरी टू आ जाएगा, और थ्री टू जा हो जाएगा सिक्स टू एट आ जाएगा, और यहाँ पे थ्री थ्री आ जाएगा आपका। तो इसको डिवाइड करेंगे, हमारे पास वन थाउजेंड है, नहीं दिख रहा है देख लीजिए, सॉरी। तो इसको डिवाइड जब करेंगे तो three three eight point one eight four centimetre cube आ जाएगा। तो यही आपका आंसर हो गया, ठीक है।
Exercise 12.2 question number 4 देखेंगे। A pen stand made of wood is in the shape of cuboid with four conical depression. To hold pen, the dimension of the cuboid 15 centimeter by 10 centimeter by 3.5 centimeter. The radius of each of the depression is 0.5 centimeter and depth is 1.4 centimeter. Find the volume of wood in the entire stand. कहना चाह रहा है आपके पास ये क्यूबॉइड दे रखा है, इसमें चार कोन बना दिया, इस कोन का वॉल्यूम आपको फाइंड आउट करना है। ठीक है, चलिए करके देखते हैं। तो पहले एक कोन बनाइए आप, ये एक कोन बना रहा हूँ, ये कोन बना लिया, ये इसका रेडियस होगा और इसकी ये हाइट होगी, जो कि रेडियस दे रखा है 0.5 सेंटीमीटर दे रखा है और ये हाइट दे रखा है 1.4 सेंटीमीटर दे रखा है। ओके, और जो क्यूबॉइड दे रखा है, ये क्यूबॉइड है, मान लीजिए आप बना सकते हैं क्यूबॉइड, ये क्यूबॉइड हमने लिया, इसमें चार कोन बनाए हैं, ये कोन बना लिया, ये दे रखे हैं आपका 15 सेंटीमीटर, ये 10 सेंटीमीटर दे रखा है ब्रेथ, और हाइट दे रखा है 3.5 सेंटीमीटर। ठीक है, तो क्या करिएगा, पहले वॉल्यूम निकाल दीजिए इसका, पूरे क्यूबॉइड का, एक कोन का आप निकाल के 4 से मल्टीप्लाई करिए कोन के वॉल्यूम को, फिर माइनस कर देंगे तो पता चल जाएगा कितने गड्ढे हैं इसमें, कि, कितना वॉल्यूम है इस गड्ढे मतलब कोन का। ठीक है, चलिए देखेंगे। तो लिखेंगे, सबसे पहले लिखेंगे, देखिए कोन का रेडियस हमारे पास आपका आ गया 0.5 सेंटीमीटर दे रखा है, एच आपका कोन का दे रखा है 1.4 सेंटीमीटर ये दे रखे, और इसका एल दे रखा है 15 सेंटीमीटर, बी दे रखा है क्यूबॉइड का 10 सेंटीमीटर, और इसके लिए ये कैपिटल एच लिख लेते हैं, इसके लिए ये हम 3.5 सेंटीमीटर लिख लिया, ये सेंटीमीटर है उस, ओके, ये लिख लिया। अब आप लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ Volume of wood, wood in the entire, entire stand. भाई जो पेन का स्टैंड है उसी का वॉल्यूम निकालना है, तो आप लिखेंगे, इधर लिखे वॉल्यूम ऑफ, ऑफ क्यूबॉइड माइनस लिखेंगे फोर इंटू, भाई हमारे पास चार कोन है तो वॉल्यूम ऑफ कोन लिख दीजिए, कोन से लिख देंगे तो देखेंगे आप इसका जानते हैं आप L into B into capital H लिया है यहाँ पे, माइनस करेंगे फोर इंटू वॉल्यूम ऑफ कोन जानते हैं क्या होता है, one by three pi R square H होता है। ओके, तो वैल्यू पुट करते हैं तो एल का आपके पास फिफ्टीन है और टेन हमारा ten into three point five minus का four into one by three, ये हो जाएगा twenty two by seven. Are की वैल्यू है हमारे पास zero point five into zero point five, H की वैल्यू है वन पॉइंट फोर। ओके, तो देखेंगे इसको मल्टीप्लाई करिए, देखिए फिफ्टीन सेवन, इसको, इसको मल्टीप्लाई करिए पहले, फिफ्टीन फाइव जा सेवेंटी फाइव, तो फाइव आएगा, कैरी आपका आएगा कहीं साइड में लिख दीजिए सेवन आ जाएगा, फिफ्टीन थ्री जब फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव को सेवन से ऐड कर लीजिए, ये ट्वेल्व, ये आ जाएगा फिफ्टी टू। ठीक है, अब दो जीरो से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो पॉइंट यहाँ पे आ गया। इसको देखेंगे, देखिए जी इसको सेवन वन जा सेवन, इसको कैंसिल करेंगे जीरो पॉइंट टू आएगा। ये देखेंगे आपका फोर्टी, ये फोर्टी एट आ जाएगा, इसका, इसका मल्टीप्लाई करिए फोर्टी एट आ जाएगा, सॉरी एट्टी एट आ जाएगा। एट्टी एट में टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा एट इंटू जा सिक्स एटीन सेवनटीन, तो पॉइंट भी है ये लिख देंगे, इंटू लिखेंगे जीरो पॉइंट टू फाइव लिखेंगे, ये इसका मल्टीप्लाई करें अपान थ्री। उसके बाद देखेंगे इसको सॉल्व करेंगे हम लोग तो फाइव टू फाइव माइनस का अगर इसको आप मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो आपका आ जाएगा फोर पॉइंट फोर करके आएगा, लगा लीजिएगा, और डिवाइड करेंगे थ्री तो फिर से आप five two five point minus करेंगे, इसको डिवाइड करेंगे तो आपका आ जाएगा one point four six six आ जाएगा। इसको सब्ट्रैक्ट कर लेंगे तो आपका आ जाएगा, ये अप्रॉक्स लिख लीजिए फाइव टू फाइव माइनस का आप करेंगे वन पॉइंट फोर सेवन कर लीजिए और ये सब्ट्रैक्ट कर लीजिएगा आप तो क्या आ जाएगा five twenty three point five three आ जाएगा सेंटीमीटर क्यूब। तो यही आपका ये आंसर हो गया। ओके, एक बार आप देख लीजिए।
कुछ है नहीं भाई, देखिए पूरे का निकाल के एक का निकाल के फोर से मल्टीप्लाई करके माइनस कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। तो अलग अलग देख लीजिए। Exercise 12.2 question number five देखेंगे। A vessel is in the form an inverted cone, its height is 8 centimeter and the radius of its top which is open is 5 centimeter. It is filled with the water up to the brim. When the lid short, each of the which is a shape of sphere of the radius 0.5 centimeter are dropped into the vessel. One fourth of the water is flow out. Find the number of lead shot drop in the vessel. ये कहना चाह रहा है आपके पास एक कोन है जिसका डाय डायम अरे हाइट एट दे रखा है और रेडियस फाइव दे रखा है, उसमें स्फीयर डालना है, उसमें पानी भरा है, उसमें आपको 0.5 सेंटीमीटर रेडियस का क्या डालना है, स्फेरिकल छोटे छोटे गोली डालना है। तो कहना चाह रहा है वन फोर्थ पानी बाहर निकल आ रहा है, तो कितने नंबर ऑफ लीड वही छोटी गोलियाँ कितने डाला जाता है, डाला जा रहा है। चलिए देखते हैं। ये क्वेश्चन सबसे आसान है, देखेंगे। पहले आप एक कोन बना लीजिए, ये कोन बना लिया हमने, ठीक है, जिसमें दे रखा है कोन की हाइट दे रखा है आपका या रेडियस दे रखा है। तो देखेंगे ये रेडियस दे रखा है आपका, कोन का रेडियस इसके नीचे लिख दीजिए फाइव सेंटीमीटर लिख दीजिए, और हाइट दे रखा है एट सेंटीमीटर लिख दिया। ओके सॉरी, देखेंगे कौन बनाएँगे। रेडियस आपका फाइव सेंटीमीटर दे रखा है और हाइट दे रखा है आपका एट सेंटीमीटर, ठीक है, सेंटीमीटर है ना, हाँ। उसके बाद ये कहना चाह रहा कोई स्फेयर छोटे छोटे गोली इसमें डालना चाह रहा जिसका रेडियस इसने दे रखा है जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ये रेडियस दे रखा है जीरो पॉइंट फाइव, तो इसको कैपिटल आर कर लीजिए, इसको स्मॉल are रहने दीजिए, आसानी से कर लेंगे। तो आपको डिफरेंट लिखना पड़ेगा कौन का रेडियस कौन है और स्फेयर का रेडियस क्या है। तो कितने गोली इसमें डाल दिया जाए, कितने गोली निकाल करा, कितने गोली डाला गया, तो वन बाई फोर्थ पार्ट क्या निकल आया, इसके बाद पानी बाहर निकल आया, तो इस इसके वॉल्यूम का निकला होगा ना, तो इससे वन बाई फोर्थ से क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। और नंबर ऑफ क्या है, वेसल्स कितने हैं, तो आप लिखेंगे सीधे सीधे हम करा रहे हैं, number of of vessel ठीक है, नंबर ऑफ कितने वेसल्स आप इसमें ड्रॉप करेंगे, तो लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ, किसका वॉल्यूम ज़्यादा है, जिसका वॉल्यूम ज़्यादा है उसको ऊपर लिखेंगे, वॉल्यूम ऑफ कोन लिख दीजिए। लेकिन इसने कहा है इसका वन बाई फोर्थ पार्ट पानी निकल जाता है, तो इसको वन बाई फोर्थ से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। ओके, अब लिखेंगे डिवाइडेड बाई वॉल्यूम ऑफ, अगर ये कर लेंगे तो आसान हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ स्फीयर। चलिए देखेंगे, वन बाई फोर्थ को पहले ला लेते हैं, ठीक है। वॉल्यूम हमारे पास कोन का क्या होता है, one by three pi r square h होता है। देखेंगे तो इस हमने कोन का लिया तो कैपिटल आर ले लीजिए ताकि आप गलती ना करें, और स्फीयर का आप जानते हैं four by three pi r cube होता है, ठीक है। तो देखिए जी, ये थ्री थ्री ने कैंसिल हो जाएगा, पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा। अब आपके पास आ जाएगा, अब वैल्यू पुट कर लीजिए, चलिए करते हैं, देखेंगे वैल्यू पुट कर देते हैं। ये नीचे आएगा वन बाई फोर तो वन बाई सिक्सटीन हो जाएगा, बताइए। ऊपर रह गया हमारे पास r square h upon r cube, value put कर लेते हैं, वन बाई सिक्सटीन ऐसे रहने दीजिए। आर की वैल्यू दे रखा है फाइव इंटू फाइव लिखेंगे, और एच की वैल्यू एट दे रखा है, और स्मॉल are की वैल्यू दे रखा है जीरो पॉइंट फाइव दे रखा था, तो जीरो पॉइंट फाइव इंटू ये सॉरी ये दो बार आर होना चाहिए, ठीक है, zero point five into zero point five, okay. इसी को सॉल्व कर लेंगे तो आंसर आ जाएगा। ये पॉइंट हटाइए, एक जीरो यहाँ बढ़ाइए, ये पॉइंट हटाइए, जीरो बढ़ाइए, पॉइंट हटाइए, जीरो बढ़ाइए, ठीक है। तो देखिए दो फाइव तो कैंसिल हो गए, एट वन जा एट होगा और एट टू जा सिक्सटीन हो गया, और ये कैंसिल करेंगे फाइव टू जा टेन, तो ये टू हंड्रेड आएगा, इसको कैंसिल कर देंगे तो हंड्रेड आ जाएगा आपका, ठीक है। तो ये नंबर ऑफ वेसल्स कितने हो गए आपके पास, नंबर ऑफ जो आप वेसल्स डाले हो, कितने स्फीयर डाले हो गोलियां, वह हंड्रेड आ गई। तो इससे करेंगे तो आसानी से आप सॉल्व कर ले जाएंगे, ठीक है। सॉरी ये नहीं देखना है, सिर्फ इतना ही देखना है आपको। एक्सरसाइज 12.2 क्वेश्चन नंबर 6 देखेंगे। A solid iron pole consist of cylinder of height 220 centimeter and base diameter 24 centimeter which is surmounted by the another cylinder of height 60 centimeter and radius 8 centimeter. Find the mass of the pole given that 1 centimeter cube of iron has approximately 8 gram mass. ये कहना चाह रहा है एक पोल है जो सिलेंडर के साइज का है, नीचे मोटा है ऊपर पतला है, तो उसी का आप वॉल्यूम निकाल के इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। देखिए तो क्वेश्चन नंबर सिक्स डालेंगे। एक सिलेंडर बनाइए, ये सिलेंडर बनाया, ओके। अनदर सिलेंडर आपको बनाना है, ये पोल ही है, ठीक है, ये बना लिया हमने। जो बड़ा वाला सिलेंडर दे रखा है उसकी हाइट आपका दे रहा है, इसको एच मान लीजिए, ये 220 दे रखा है सेंटीमीटर, ओके। इसको स्मॉल एच मान लीजिए, तो ये दे रखा है आपका 60 सेंटीमीटर दे रखा है। इसका रेडियस दे रखा है 8 सेंटीमीटर दे रखा है, तो इसको स्मॉल are मान लीजिए। इसका डायामीटर तो 24 दे रखा है डायामीटर, लेकिन इसको कैपिटल आर मान लीजिए, तो ये आ जाएगा 12 सेंटीमीटर आ जाएगा, ओके। तो ये 12 सेंटीमीटर आ जाएगा। तो अब आप क्या करेंगे, इसी को सॉल्व कर लीजिए, आ जाएगा। इसका वॉल्यूम निकाल दीजिए, इसका वॉल्यूम निकाल के ऐड कर दीजिए, आ जाएगा। चलिए देखेंगे, लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ पोल, तो लिखेंगे volume of large cylinder plus का वॉल्यूम ऑफ स्मॉल सिलेंडर लिखेंगे। अब देखेंगे तो पहले फार्मूला लिखेंगे, सिलेंडर है तो पाई आर बड़े वाले का पहले लिखा है, लार्ज लिखे हैं, उसके बाद स्मॉल लिखे हैं, तो pi R square capital H लिखेंगे। इसी तरह ये भी लिखेंगे स्मॉल वाले का pi R square small H. तो यहाँ से पाई कॉमन ले लीजिए, बचेगा R square H plus small R square small H, okay. अब वैल्यू पुट कर देते हैं, पाई की वैल्यू 3.14 दे रखा है, अब आर स्क्वायर दे रखा है, तो आर की वैल्यू स्क्वायर दे रखा है, 12 का स्क्वायर करेंगे तो 144 हो जाएगा, इंटू एच की वैल्यू दे रखा है 220 और प्लस का आर का स्क्वायर दे रखा है 8, तो 64 हो जाएगा, और एच की वैल्यू दे रखा है 60। इसको सॉल्व करते हैं तो अब आपका आ गया 3.14। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ऐसे करना है आपको, यहाँ पे देखेंगे कैसे करेंगे। 144 ट्वेंटी टू से करेंगे तो ये हो जाएगा एट, ये भी एट और यहाँ पे टू, एट एट टू, तो आ जाएगा एट, यहाँ पे आ जाएगा सिक्सटीन, टेन, अलेवन, ये थ्री, तो आपका आ जाएगा three one six eight zero plus का। अब सिक्सटी फोर को सिक्स से मल्टीप्लाई करिए तो यह ट्वेंटी फोर के फोर कैरी सिक्स, ये फोर्टी हो जाएगा ना जी, ये हो जाएगा, ये टू हो जाएगा तो थर्टी सिक्स थर्टी एट आ जाएगा, तो आ जाएगा थ्री एट फोर जीरो आ जाएगा। ओके, तो ये मल्टीप्लाई करेंगे और तो ये आप ऐड कर लेंगे जब आप, ठीक है, तो आपका आ जाएगा ये थ्री एट फोर जीरो, यहाँ जीरो, ये टू फिफ्टीन, ये भी थ्री, तो इसको मल्टीप्लाई जब आप करेंगे तो आ जाएगा one one five three two point eight centimetre cube आ जाएगा। अब देखेंगे, ये कहना अभी ये आंसर नहीं है, इसने कहा one centimetre cube of iron ये दे रखा है आपका एट ग्राम दे रखा है, ठीक है, तो कितने आपका देयरफॉर लिखेंगे, इतने सेंटीमीटर क्यूब है तो one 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 five three two point eight, okay, और लिखेंगे मल्टीप्लाई कर लीजिए आप, तो one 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 five three two point eight into eight से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ग्राम में आंसर आएगा, लेकिन केजी में आप देंगे तो मल्टीप्लाई क्या करेंगे आपका, तो आपका आ जाएगा eight nine two two six two point four gram आ जाएगा। अब आप क्या करेंगे, केजी में करेंगे तो वन थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे, तो आप वन थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो आपका क्या आ जाएगा eight nine two point two six two four ये केजी आ जाएगा। तो आप दो, दो पॉइंट तक ले सकते हैं, ठीक है, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। Exercise 12.2 question number seven देखेंगे। A solid consisting of right circular cone of height 120 centimetre, radius 60 centimetre, standing on a hemisphere of radius 60 centimetre, place upright in a right circular cylinder full of the water such that touching the bottom. Find the volume of water left in the cylinder. If the radius of cylinder 60 centimetre, height दे रखा है 180 सेंटीमीटर। सबसे पहले आपसे कहना चाह रहा कोई कोन है, ठीक है, उसकी हाइट 120 सेंटीमीटर है, रेडियस 60 सेंटीमीटर। वो एक हेमीस्फीयर पे क्या किया है, मतलब टच करके रख दिया गया है, जिसका हेमीस्फीयर का रेडियस 60 सेंटीमीटर है। उस, उसको पानी में से अब उसको एक सिलेंडर में रख दिया गया, उसमें पानी भर दिया गया, ठीक है। तो कहना चाह रहा कितना पानी बचेगा इन दोनों को रखने के बावजूद, कितना पानी बचेगा। सिलेंडर का रेडियस दे रखा है आपका 60 सेंटीमीटर और हाइट 180 सेंटीमीटर। तो पहले सिलेंडर का निकाल लीजिए, फिर वॉल्यूम का और हेमिस्फीयर का निकाल के माइनस कर देंगे, आंसर आ जाएगा। चलिए करते हैं। सबसे पहले आप क्या करेंगे, एक सिलेंडर बना लीजिए। ये हमने क्या बना लिया, एक सिलेंडर बना लिया, ओके। ये सिलेंडर बना लिया, ओके। अब कहना चाह रहा है यहाँ पे आपको एक स्फीयर रखना है, हेमी स्फीयर रखना है। ये हेमी स्फीयर रख दिया, ओके। और इसी के ऊपर इन्होंने एक कोन रख दिया है, कोन रख दिया। फिर पानी, कितना पानी है, मतलब पानी भरा था, इसको रखने के बावजूद ये कितना पानी बचेगा। तो पहले पूरे का वॉल्यूम निकाल दीजिए, इन दोनों का वॉल्यूम निकाल के माइनस कर दीजिए, आंसर आ जाएगा, ठीक है। और ये दे रखे हैं, इसका रेडियस जो दे रखा है, सिलेंडर का रेडियस दे रखा है, ये हमारा रेडियस, सिलेंडर का रेडियस क्या होगा भाई, ये, ये देखिए, ये है, यह परपेंडिकुलर ऐसे कर लेंगे तो जो रेडियस किसका, ये सिलेंडर का होगा, वही रेडियस हमारा क्या होगा, स्फीयर का होगा, हेमीस्फीयर का, वही रेडियस क्या होगा, कोन का भी होगा। समझ में आ रहा है? लेकिन इसने क्या दिया है, जरा देख लिया जाए। हाँ हाँ दे रखा है, दे रखा है, दे रखा है, सब कुछ भाई, सब सेम है भाई, ओके। रेडियस तो सबका सेम हो गया। अब ये कहना चाह रहा है जो ये दे रखे हैं, हाइट दे रखा है आपका, सिलेंडर की हाइट दे रखा है, कितना दे रखा है, 180 दे रखा है, तो निकाल लेते हैं, ये 180 है सिलेंडर की हाइट। तो सिलेंडर की हाइट के लिए आप, हाँ अब देखिए ये सिलेंडर की हाइट है और इसकी हाइट तो हाइट की ज़रूरत ही नहीं होती है इसमें, इसमें हाइट की ज़रूरत, तो इसको कैपिटल एच ले लीजिए। और इसकी हाइट आपका दे रखा है, कोन की हाइट दे रखा है वन ट्वेंटी, ठीक है। तो इसकी हाइट आपका दे रखा है, कितना दे रखा है, वन ट्वेंटी दे रखा है, ये निकाल लेंगे तो आ जाएगा। सबसे आसान है, सब कुछ मेंशन हो गया, ठीक है। तो अब फार्मूला लिखेंगे, वॉल्यूम ऑफ क्या लिखेंगे, सिलेंडर क्या लिखेंगे, हमसे लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ वाटर लिख दीजिए, volume of water left in cylinder. इनको रखने के बाद सिलेंडर में क्या, कितना पानी बचा, तो सबसे पहले आप क्या निकालेंगे, वॉल्यूम ऑफ क्या लिखेंगे, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर लिखेंगे, ऐसे लिख दे रहा हूँ, ठीक है, माइनस करिए, फिर आप लिखेंगे ब्रैकेट लगाइए, वॉल्यूम ऑफ कोन लिख दीजिए, प्लस लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ हेमीस्फीयर, हेमीस्फीयर लिख दिया, बोलिए। अब वैल्यू पुट करिए, वॉल्यूम ये पाई आर स्क्वायर एच होता है, पाई आर स्क्वायर एच भी लिख लेते हैं, माइनस इसके पास चलते हैं, वॉल्यूम ऑफ कोन क्या होता है, वन बाई थ्री आप जानते हैं, पाई आर स्क्वायर एच इसका होता है, आप जानते होंगे, पाई आर स्क्वायर एच हो गया। अब देखिए हम सिलेंडर का लिखें तो इसको कैपिटल एच लिख लेंगे और ये स्मॉल एच, और हम जा रहे हैं हेमीस्फीयर के पास जा रहे हैं तो आप जानते हैं हेमी है तो टू बाई थ्री करेंगे और पाई आर क्यू लिख दिया जाता है। ओके, यहाँ पे आइए, तो सबसे पहले सॉल्व करने का तरीका मैं बताना चाहूँगा। तो यहाँ पे देखिए आर सबके पास सेम है, पाई सेम है, तो पाई आर कॉमन ले लीजिए, ओके, और यहाँ पे ब्रैकेट बनाइए ऐसे सबसे, ठीक है, बताइए। तो यहाँ से आर बाहर चला गया तो यहाँ पे एक आर तो रह गया, यहाँ पे कैपिटल एच करिए माइनस और स्मॉल ब्रैकेट इसको दे देते हैं, ओके, वन बाई थ्री रहेगा, पाई चला गया, आर आर एक रहेगा, एच भी रहेगा स्मॉल एच, ओके, प्लस का लिखेंगे टू बाई थ्री रहेगा, पाई चला गया और आर भी चला गया तो आर स्क्वायर लिखेंगे। अब इसमें वैल्यू पुट करके हम आंसर निकाल सकते हैं। चलिए लिखेंगे, आ, पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन, हाँ रखते हैं, ट्वेंटी टू बाई सेवन रखेंगे। आर की वैल्यू देखिए सिक्सटी दे रखा है आपका, सिक्सटी भी रख लेते हैं।
ओके, ब्रैकेट यहाँ पे देखेंगे सिक्सटी और एच की वैल्यू दे रखा है, कैपिटल एच की वैल्यू वन एट्टी लिखेंगे, माइनस स्मॉल ब्रैकेट करिएगा, वन बाई थ्री करिए, आर की वैल्यू सिक्सटी आप जान रहे हैं, स्मॉल एच की वैल्यू वन ट्वेंटी है आपका, बताइए, और टू बाई थ्री और आर की वैल्यू दो बार लिखना है यानी सिक्सटी इंटू सिक्सटी लिख देंगे। क्या कहते हैं आप लोग, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड को सोल्यूशन जाएगा, देखेंगे तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स टू या ट्वेल्व, सिक्स टू या ट्वेल्व थर्टीन, ये आ जाएगा सेवन। अब इसको देखेंगे, अब आप जानते हैं एटीन को सिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो आ जाएगा वन हंड्रेड एट आता है, देख लेते हैं, हाँ वन हंड्रेड एट आ जाएगा और दो जीरो लगा देंगे, माइनस करिए, स्मॉल ब्रैकेट लगाइए, ये कैंसिल हो जाएंगे, इसको कैंसिल कर दीजिए सिक्सटी से, तो आसानी सिक्स सिक्स जा थ्री सिक्स जीरो जीरो आ जाएगा, प्लस का ये भी कैंसिल होगा, किसी को कैंसिल कर लीजिए तो आ जाएगा ट्वेंटी आ जाएगा, तो ये फोर और फोर सिक्स जा अरे ट्वेल्व, ट्वेल्व ऐसे कर लीजिए, ट्वेल्व और ट्वेल्व ट्वेंटी फोर और दो जीरो और लगा दीजिए। अब देखेंगे, अब आसानी से और हो सकता है one three two zero divided by seven, okay. अब देखेंगे ये one zero eight zero zero रहने दीजिए, इसको ऐड करिए, क्या बचेगा, तो दो जीरो ऐसे लिखेंगे और फोर ये भी जीरो हो जाएगा, कैरी फाइव सिक्स ये कर लेंगे तो आपके पास आ जाएगा सिक्स थाउजेंड, ठीक है। अब इसको माइनस कर लेते हैं तो one zero eight zero zero और यहाँ पे सिक्स जीरो जीरो जा रहा है, जीरो जीरो एट यहाँ पे बचेगा फोर बचेगा, तो आपके पास आ जाएगा one three two zero divided by seven और आ जाएगा फोर एट जीरो जीरो आ रहा है। ओके, बताइए, तो इसको जो भी सॉल्व करेंगे, ठीक है, ओके, जो सॉल्व करेंगे वही आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है। ये जो भी सॉल्व करेंगे तो यही आंसर हो जाएगा, ठीक है, सेंटीमीटर क्यूब। तो हम सॉल्व किए हैं तो आया है आपका one one three one four two eight point five seven centimetre cube आ गया। अगर आप इसको चेंज करेंगे तो टेन की पावर सिक्स से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा one point one three one metre cube रख देंगे, यही आंसर है।
Exercise 12.2 question number 8 देखेंगे, last question. A spherical glass vessel has cylinder neck 8 centimeter long, 2 centimeter in diameter. The diameter of spherical part is 8.5 centimeter. और by the measuring the amount of water is hold, a child find its volume to be 345 centimeter cube. Check the answer correct taking the above the inside the measurement. Pi की वैल्यू 3.14 दे रखा है। ये कहना चाह रहा है कोई स्फेरिकल ग्लास है, वो सिलेंडर शेप है, जिसकी नेक है 8 सेंटीमीटर और 2 सेंटीमीटर उसकी डायमीटर है। उसके नेक की ऊपर वाले हिस्से की बात है, डायमीटर ऑफ स्फेरिकल दे रखा है 8.5। किसी बच्चे उसमें कितना पानी होल्ड होगा ये पूछा है, और किसी बच्चे ने निकाला है उसका आंसर 345 सेंटीमीटर क्यूब है। तो चेक करना क्या वो आंसर सही है कि नहीं, चलिए करके देखते हैं। तो आप एक फिगर बनाइए, ये उसका नेक है वेसल का, और एक स्फीयर बनाया है यहाँ पे, बनाने की कोशिश किया हूँ, बन ठीक है। ये 8 सेंटीमीटर सेंटीमीटर दिखा है इस सिलेंडर, ये हो जाएगा। इसका रेडियस वैसे तो डायमीटर दे रखा है, डायमीटर 2, तो इसका रेडियस क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा, 1 सेंटीमीटर हो जाएगा। ओके, इसका पूरा डायमीटर दे रखा है इस स्फीयर का दे रखा है, कितना दे रखा है, 8.5, 8.5 दे रखा है, ठीक है। तो इसको स्मॉल are कर लीजिए, इसको कैपिटल आर कर लीजिएगा, ठीक है। लेकिन ये अभी आएगा नहीं, कैपिटल आर निकालने के लिए आप निकाल सकते हैं, तो eight by five by two कर लेंगे सेंटीमीटर, ओके, हाँ ठीक है। अब कहना चाह रहा कितना इसमें पानी भरना है आपको, इसमें पानी भर दीजिए, कितना पानी आएगा। अरे भाई इसका निकाल दीजिए, इसका निकाल दीजिए, ऐड कर दीजिए, आ जाएगा। तो लिखेंगे volume of, volume of vessel, ठीक है। अब लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ, तो वॉल्यूम ऑफ क्या लिखेंगे, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर का लिख दीजिए, cylinder plus volume of sphere ये लिखेंगे। तो वॉल्यूम ऑफ आप जानते हैं ये सिलेंडर का पाई आर स्क्वायर एच होता है, पाई। अब देखिए इसके लिए स्मॉल are लिया हूँ, पाई आर स्क्वायर एच ले लेंगे, एच एक ही है इसमें भाई, यही तो एच होगा। और प्लस का लिखेंगे pi, sorry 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 सही फोर, भाई स्फीयर है तो फोर बाई थ्री करेंगे, four by three pi R, R ले लेंगे कैपिटल, यहाँ पे आर क्यूब ले लीजिए, ओके।
ठीक है, चलिए करते हैं, आ जाएगा। तो यहाँ पे देखेंगे पाई की वैल्यू इन्होंने दे रखा three point one four, R की वैल्यू स्मॉल है तो वो वन इंटू वन करेंगे तो वन का स्क्वायर करेंगे तो वन ही होगा। एच की वैल्यू हमारे पास दे रखा है एट दे रखा है, प्लस लिखेंगे, बताइए। तो यहाँ पे फोर बाई थ्री पाई की value three point one four करिएगा और आर की वैल्यू हमारे पास क्या है eight point five by two, तो लिखेंगे eight point five by two into eight point five by two into eight point five by two करेंगे। ओके, देखिए आप इसको देखेंगे, ये देखिए फोर से ये देखिए एक उड़ गया भाई, दो उड़ गए भाई, टू से टू, टू से फोर, ये कैंसिल हो गया। इस टू से इसे कैंसिल कर दीजिए, थ्री वन जा पॉइंट लगाइए, थ्री फाइव जा और थ्री सेवन जा, ठीक है। तो और तो कोई कैंसिल होगा नहीं, इसको cancel three point one four into eight plus का ये करेंगे one point five seven into eight point five into eight point five into eight point five divided by three. इसको डिवाइड करके इसको सॉल्व कर लेंगे तो इसको आपका मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, एट फोर जा ट्वेल्व, एट फोर जा थर्टी टू, थ्री आ जाएगा, एट थ्री अलेवन हो जाएगा, कैरी वन, एट थ्री जा twenty five, twenty four and क्या आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव आ जाएगा आपका, ठीक है। पॉइंट हमारा दो नंबर पे, दो नंबर पे पॉइंट लगा दिया, प्लस का करेंगे इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो आपका आ जाएगा three two one point three nine two आ जाएगा, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे जब आप इसको three four six point five one centimetre cube हो जाएगा। तो क्या उस लड़के ने जो आंसर निकाला थ्री फोर्टी फाइव, तो क्या सही है? तो आप लिखेंगे नो, ठीक है, करेक्ट नहीं है, ठीक है। तो यह हो गया आपका चैप्टर एक्सरसाइज कंप्लीट।